Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 2nd of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 2 नवंबर 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है अमेंडसन बे को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, कौन से एरिया के आसपास है, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2003 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेते हैं, लेकिन आज का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ईजी है। इनफैक्ट सभी लोग बहुत आराम से इसका जवाब दे पाएंगे। मतलब मैंने ऐसे ही लगा दिया, तो यहाँ पर आप देख पाओगे क्वेश्चन क्या है, among the following which planet takes maximum time for one revolution around the sun. मुझे नहीं लगता कि इसका आंसर किसी को नहीं पता होगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, तो जो सन है, सन के अराउंड में है जो हमारे प्लैनेट्स है वो रिवॉल्व करते हैं। अब ऐसा कौन सा प्लैनेट है जो कि सबसे ज़्यादा टाइम लेता है सन के अराउंड में रिवॉल्व करने में? नीचे आपको ऑप्शन में प्लैनेट्स दिए गए हैं, अर्थ, जुपिटर, मार्स या फिर वीनस। आराम से मतलब यार बिंदास तरीके से इसका जवाब ज़रूर दे पाओगे सब लोग, और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना। <laughs> मतलब कि मैंने ऐसे ही लगा दिया क्वेश्चन कि कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन पहले बहुत ज़्यादा आया करते थे, अभी बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं, लेकिन फिर भी आते ज़रूर हैं। मैं आपको दिखाऊंगा बहुत सारे क्वेश्चंस इस प्रकार से पूछे जाते हैं। अभी आ, मैं और जो रिसेंटली पेपर्स के हैं ना वो भी क्वेश्चन भी लाकर दिखाता रहूँगा। तो सही आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दो, अगर सही आंसर नहीं पता है तो नीचे मैंने आप लोग को प्रोवाइड करवा दिया है, टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से आप लोग इसको देख सकते हो। साथ ही साथ हैप्पी धनतेरस सभी लोगों को, और पढ़ो यार। और साथ ही साथ मैं भी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की पूरी कोशिश करूँ। डेली करंट अफेयर वाला वीडियो जो अपलोड करता हूँ मॉर्निंग में, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। ये द हिंदू का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पर मैं बहुत सारी कोशिश करता हूँ कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप लोग को प्रोवाइड करवा सकूँ, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को पेपर के साथ लिंक कर सकूँ, अपने सिलेबस के साथ लिंक कर सकूँ।
उसी प्रकार से जो Daily Current Affairs वाला वीडियो है उसके अंदर भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल का डिस्कशन चलता है डेली बेसिस पर। तो यहाँ पर अगर आप लोग दोनों वीडियो देख रहे हो तो आपके जितने भी करंट इशूज़ हैं, चाहे वो बड़े हों छोटे इशूज़ हों, सब कुछ कवर हो जाते हैं अगर आप लोग दोनों वीडियोस को देख रहे हो तो। Daily Current Affairs वाले वीडियो को भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंस आप लोग को देना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो The Hindu newspaper में नहीं आ पाती हैं, ठीक है, इंडियन एक्सप्रेस में आ गई या फिर पीआईबी पर आ रही हैं वो, तो उन आर्टिकल्स को भी मैं वहाँ पर Daily Current Affairs वाले वीडियो के अंदर कवर कर रहा हूँ। तो सारे सोर्सेस आपके कवर हो रहे हैं अगर आप लोग दोनों वीडियोज़ को फॉलो कर रहे हो तो, ठीक है। तो यहाँ पर कोशिश करते रहो, मैक्सिमम टाइम निकाल सकते हो तो बिल्कुल निकालना और यहाँ पर फॉलो करने की कोशिश करना, और जो भी आपका नोट्स वगैरह वो प्रिपेयर करते रहना, क्योंकि आप लोग एट द लास्ट जब किसी आ, किसी भी कोचिंग की मैगजीन उठाते हो, मंथली मैगजीन उठाते हो, तो वहाँ पर भी आपको यही सारे इश्यूज़ देखने को मिलेंगे जो कि आज के टाइम पर हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं। ओके, तो लगे रहो यार, है ना। चलो बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। ये है आज का सबसे पहला आर्टिकल, लेकिन उससे पहले एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम वही ज्वाइन करना जो कि ओरिजिनल है, जो कि हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके लिंक में दिया गया है, ठीक है, सॉरी उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका दोनों चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो उन्हीं दोनों चैनल को ज्वाइन करना है। एक चैनल का नाम है Deepak Yadav Education, दूसरे का नाम है Deepak Yadav Education, ब्रैकेट में नोट्स लिखा है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि वो लिंक काम नहीं कर रहा है, तो कोई बात नहीं, उसको मैं वापस से अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग उसको ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि और भी फेक चैनल्स वहाँ पर हैं, तो आप फेक चैनल्स बिल्कुल मत ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर जो भी चीज़ें अपलोड हो रही हैं वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। ओके, नाउ यहाँ पर जो ये वाला आर्टिकल है, आपको मालूम होगा अभी यहाँ पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 का समिट होने की बातचीत चल रही थी। नाउ मंडे में ये समिट हुआ है। अब यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर काफ़ी सारा डिस्कशन हुआ, भारत ने अपना क्या स्टेप रखा है वो भी हम डिस्कस करेंगे, और इससे पहले अभी जी ट्वेंटी समिट हुआ था वो भी आपको मालूम होगा। तो आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस में जो हमारा एडिटोरियल है वहाँ पर जी ट्वेंटी समिट के बारे में आर्टिकल आया है, उसको हम कवर करेंगे। अब यहाँ पर ये जो कोप 26 है इसके बारे में भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, तो इसको भी हम लोग एक बार कवर करने वाले हैं। तो ये जो समिट हुआ है मंडे में, यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया है कि इंडिया नेट जीरो एमिशन को अचीव करेगा बाय 2070। 2070 तक हम लोग नेट जीरो एमिशन को अचीव करने वाले हैं, पोल्यूशन को ख़त्म करने वाले हैं। लेकिन अभी तक का जो हमारा टारगेट हमने कोई सेट किया नहीं था, अब फाइनली हमने 2070 तक का टारगेट रखा है, ठीक है। इसके पीछे के वेरियस रीजंस हैं आप लोगों को मालूम है, क्योंकि आज के टाइम पर हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, हम लोग छोटा अगर टारगेट रखते हैं तो उसको देखते हुए हम लोग को बहुत तेज़ी से अपने कंट्री के अंदर चीज़ों के अंदर कट डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। अब चीज़ों के अंदर बहुत तेज़ी से अगर कट डाउन करेंगे तो ऑब्वियसली इकॉनमी है वो हमारी काफ़ी हद तक डाउन पहुंचती हुई नज़र आएगी, ये स्टेटमेंट आप देख पाओगे। साथ ही साथ इंडिया एक मेजर एमिटर है, डेफिनेटली आपको मालूम होगा, हम लोग बहुत सारा पोल्यूशन जो है प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पास कोई टारगेट नहीं था पहले। नाउ फाइनली अब हमारे पास एक टारगेट आ चुका है, 2070 तक हम लोग यहाँ पर ये नेट जीरो एमिशन की तरफ बढ़ने वाले हैं।
उसके साथ साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर ने और भी दो चार बातें बोली हैं। 2030 तक भारत इंश्योर करेगा कि जो 50 परसेंट तक हमारे यहाँ एनर्जी जनरेट हो रही है वो हम रिन्यूएबल सोर्सेज से जनरेट करें, जैसे कि सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया। तो हम लोग इन एनर्जी का यूज़ करें ज़्यादा से ज़्यादा, ये हमारा फोकस रहने वाला है। ऐसा नहीं है कि हमने 2070 तक टारगेट रखा है तो हम लोग लगातार पहले पोल्यूशन बढ़ाएंगे, नहीं, कम करने पे हमारा बिल्कुल फोकस रहने वाला है और जो ज़्यादातर एनर्जी है वो हम रिन्यूएबल सोर्सेज से जनरेट करने वाले हैं, ये फोकस रखा गया। देन उसके बाद भारत यहाँ पर लगभग 2030 तक 500 गीगावाट तक का रिन्यूएबल एनर्जी को जनरेट करने वाला है, ये भी फोकस रखा गया है। अभी तक का टारगेट हमारा यहाँ पर 450 गीगावाट का था, लेकिन इसको 50 गीगावाट से इंक्रीज करके हमने 500 गीगावाट तक का ये टारगेट बना दिया है। ये भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इस कोप 26 की समिट में बोला है। बाय द वे, ये कोप 26 की समिट कहाँ पर हुई है? ग्लासगो के अंदर, स्कॉटलैंड में यहाँ पर ये मंडे में समिट हुई और यहीं पर ये सारा डिस्कशन हुआ है। एट द लास्ट हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक और छोटा सा स्टेटमेंट रखा है, वो ये रखा है कि जो रिच डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, फॉर एग्जाम्पल ये यूएस हो गया, यूरोपियन कंट्रीज़ हो गई जो कि काफ़ी बेहतर तरीके से ग्रो कर चुकी हैं, तो इन लोगों को कहीं ना कहीं सपोर्ट करना चाहिए डेवलपिंग कंट्रीज़ को, जो छोटी मोटी कंट्रीज़ हैं या फिर जो आज के टाइम पर डेवलप हो रही हैं, तो उनको सपोर्ट करना चाहिए। कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवा कर या फिर फाइनेंस प्रोवाइड करवा कर। तो यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने यही बोला कि जो यहाँ पर डेवलप्ड जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ठीक है, वो क्या कर सकती हैं, लगभग वन ट्रिलियन डॉलर तक का, एटलीस्ट वन ट्रिलियन डॉलर तक का क्लाइमेट फाइनेंस को प्रोवाइड करवा सकती हैं, ताकि जो ये डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं आज के टाइम पर लड़ रही हैं क्लाइमेट चेंज से, तो ये काफ़ी हद तक ग्रो कर सकें। तो ये मेन फोकस रखा गया है इस पूरे के पूरे सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स समिट के अंदर। आई होप आप लोगों को एक एक चीज़ क्लियर हो गई होगी, एक एक पॉइंट हमने यहाँ पर कवर कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर बराबर में एक छोटा सा आर्टिकल दिया गया है, जो यूनाइटेड नेशन के जो चीफ हैं एंटोनियो गुटेरेस, इनके द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया कि जो कंट्रीज़ हैं उनको एक एक्शन लेना पड़ेगा ताकि हम ह्यूमैनिटी को बचा सकें, अदरवाइज क्लाइमेट चेंज एक ऐसा इम्पैक्ट डालने वाला है जिससे कि काफ़ी बुरा हाल होगा दुनिया भर का। ऐसा हमारे एंटोनियो गुटेरेस का कहना है। इनका कहना है we are digging our own graves, हम लोग अपनी कब्र खुद ही खोद रहे हैं, ठीक है। इनके द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया है और इनके द्वारा यह भी बोला गया जो हमारा पेरिस क्लाइमेट गोल था उसके ऊपर भी फोकस रहना चाहिए। हम लोगों ने डिसाइड किया था कि पोल्यूशन को हम लोग रेगुलरली कम करेंगे तो उसके ऊपर भी फोकस रखना है। तो ये दो तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। उसके बाद आते हैं बराबर वाला आर्टिकल में। अब यहाँ पर एक चीज़ और, ये वाला आर्टिकल कैसे इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से, प्लस उसके बाद जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब जो दूसरा वाला आर्टिकल है वो बात करता है सुप्रीम कोर्ट के थ्रू एक स्टेटमेंट दिया गया है। आर्टिकल यहाँ पर जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट पोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब मैं जब एनवायरनमेंट बोल रहा हूँ ये सब आपके सिलेबस का पार्ट है, आपके सिलेबस के अंदर सारे सब सेक्शंस दिए हुए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है, can not impose blanket ban on all fire crackers. अभी देखो लगातार बात चल रही है जो पटाखे हैं उनके ऊपर बैन लगा दिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी दो बार यहाँ पर रिव्यू किया इन चीज़ों को और बताया है कि हम लोग प्रॉपर, मतलब ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आप पूरी तरह से आप बैन लगा दो, ठीक है, आप बैन लगाओगे लेकिन ऐसे ही पटाखे ऊपर बैन लगाओ जहां जिसके अंदर टॉक्सिक केमिकल्स ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। ऐसे केमिकल्स इस्तेमाल हो रहे हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी बड़ा खतरा है, हम ह्यूमन बींग्स के लिए खतरा है, तो उन पटाखों के ऊपर बैन लगाने की बात कर रहा है सुप्रीम कोर्ट, ये यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है, ठीक है। तो कोर्ट यहाँ पर लगातार रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा है सिर्फ और सिर्फ टॉक्सिक केमिकल्स के ऊपर। अगर आप लोग ग्रीन क्रैकर्स का इस्तेमाल कर रहे हो, अगर आप लोग ऐसे पटाखे की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो जहाँ पर केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो उसके ऊपर बैन नहीं लगाया गया है, ये सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट है। और आप देख पाओगे पिछले कुछ दिनों में ये दूसरी बार सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ें बताई हैं कि हमने जो भी एक तरीके से बैन लगाया है फायर क्रैकर्स के ऊपर, वो वो वाले पटाखे हैं जिनमें टॉक्सिक केमिकल्स का इस्तेमाल हो रहा है और वो केमिकल्स लोगों की हेल्थ के लिए काफ़ी हद तक इंजूरियस हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन इस आर्टिकल में दो तीन चीज़ें और आपको कवर करनी पड़ेंगी जो कि एडिशनल वे में कवर करना होगा, जैसे कि यहाँ पर एयर पोल्यूशन किस प्रकार से हो रहा है इन पटाखों की वजह से या फिर होता है। जो ये फायर क्रैकर्स हैं ये कहीं ना कहीं डस्ट और पॉल्यूटेंट्स को हमारे एयर के अंदर इंक्रीज कर देते हैं, ठीक है। बहुत सारी डस्ट हवा के अंदर बढ़ जाती है। उसके बाद जैसे यहाँ पर ये पटाखों को जलाया जाता है, उसके बाद बहुत सारी जो हार्मफुल टॉक्सिक केमिकल्स हैं वो सब यहाँ पर रिलीज हो जाते हैं हमारे एनवायरनमेंट में। For example copper, zinc, sodium, lead, magnesium, cadmium, pollutants और भी बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाते हैं और ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए तो हार्मफुल हैं ही, लेकिन साथ साथ जो ह्यूमन बींग्स हैं, हम लोग हैं, हम उस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, अगर उस एयर को इनहेल करेंगे, अंदर लेंगे, तो उससे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम भी डैमेज होता हुआ नजर आएगा। हार्मफुल आपको इफेक्ट्स बहुत सारे देखने को मिलेंगे। अब क्या है ना, जैसे मैंने बताया कि आप इन पटाखों को फोड़ रहे हो तो इसकी वजह से बहुत सारे हार्मफुल टॉक्सिक केमिकल्स निकलेंगे, जैसे कॉपर वगैरह। कॉपर की मात्रा अगर बॉडी के अंदर ज़्यादा बढ़ जाएगी तो इससे जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम हो वो इरिटेट होगा। कैडमियम की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाएगी तो जो हमारा आज के टाइम पर जो हमारी ब्लड है, ब्लड एक तरीके से कैरी करता है ऑक्सीजन को, अब ब्लड का ये जो कैरी ऑक्सीजन कैरी करने का ये फंक्शन है ये कहीं ना कहीं अफेक्ट होता हुआ नजर आएगा। जिंक की मात्रा बढ़ जाएगी तो इससे भी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। लेड की मात्रा बढ़ जाएगी तो लेड की वजह से जो हमारा नर्वस सिस्टम है वो डैमेज हो जाता है, ऐसा बताया गया है, ठीक है। लेकिन आज के टाइम पर ये इशू क्यों है, क्योंकि आज के टाइम पर ऐसा पाया गया कि जो करंट इशू है वो बात करता है बेरियम कंटेंट के बारे में। देखो बहुत सारी रिसर्च एनालिसिस हुआ, उसके बेसिस पर पता लगाया गया कि आज के टाइम पर जो पटाखे हैं, फायर क्रैकर है, उसमें बेरियम का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग को ध्यान रखना है बेरियम का क्या है। बेरियम यहाँ पर एक तरीके से अगेन एक ऐसी चीज़ है जो कि यहाँ पर अफेक्ट करती है हमारे एनवायरनमेंट को, साथ ही साथ यहाँ पर ह्यूमन बींग्स को। तो बेरियम के रिगार्डिंग इशू क्या है, बेरियम नाइट्रेट यहाँ पर एक तरीके से खतरनाक है, ग्रीन फ्लेम्स को यहाँ पर ये छोड़ता है और जब भी आप यहाँ पर क्रैकर को जलाओगे या फिर पटाखे को फोड़ोगे। और उसके बाद यहाँ पे बोला एक मेटल ऑक्साइड है जो कि यहाँ पर air pollution plus noise pollution दोनों ही क्रिएट करेगा। ओके, नाउ यहाँ पर एक चीज़ और कवर कर लेते हैं। बेरियम के बारे में ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। सिंबल है बी ए और उसका एटॉमिक नंबर है 56 और यहाँ पर उसका एटॉमिक मास है 137.327। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एटॉमिक नंबर क्या है, एटॉमिक मास क्या है, मैंने आपको बता दिया। नाउ ये जो बेरियम है ये किसके थ्रू डिस्कवर किया गया था, तो बेरियम डिस्कवर किया गया था हम्फ्री डेवी के थ्रू। तो यहाँ पर इसके बारे में भी एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट।
उसके बाद यहाँ पे बात की गई है एक तीसरे आर्टिकल में। अभी हमने देखा ग्लासगो के अंदर जो समिट हुआ है, मैंने अभी पेज नंबर वन पर ही अभी जो ऊपर जस्ट ये क्लाइमेट चेंज वाले से पहले वाला आर्टिकल जो पढ़ाया था मैंने ग्लासगो वाला, तो उसी आर्टिकल में यहाँ पर आ, मतलब जो भी ग्लासगो का समिट हुआ है उसी समिट में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, उन्होंने डिस्कशन किया है बोरिस जॉनसन के साथ। अब बोरिस जॉनसन कौन है? ये यूके के प्राइम मिनिस्टर हो गए, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम के। तो इन दोनों ने मिलकर डिस्कशन किया है अफगानिस्तान के इशू को, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो रहा है। ग्लासगो का जो समिट हुआ था अभी, ठीक है, मंडे में, वहाँ पर क्या हुआ, जो हमारा प्राइम मिनिस्टर है, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर और यूके के प्राइम मिनिस्टर, दोनों ने आपस में डिस्कशन किया है। अब किस इशू को लेकर डिस्कशन किया है, वो है अफगानिस्तान का इशू। अफगानिस्तान के अंदर क्या इशू है वो आप सभी लोगों को मालूम होगा, रेगुलरली हमने काफ़ी बार कवर किया है कि वहाँ पर तालिबान का कंट्रोल आया है। आज के टाइम पर क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुके हैं अफगानिस्तान के अंदर। उसको टैकल कैसे किया जा सकता है, क्या सोल्यूशन हम लोग लेकर आ सकते हैं, उसके ऊपर यह डिस्कशन हुआ। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये सारी चीज़ें मेंशन की हैं। हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने ये सारे चीज़ें बताई हैं कि हाँ इन दोनों प्राइम मिनिस्टर के बीच में ये सारी बातें हुई हैं। प्लस देखो अफगानिस्तान के बाद यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर और भी बहुत सारी बातें डिस्कस करी हैं, जैसे कि दोनों कंट्रीज़ का बायलेटरल पार्टनरशिप, दोनों कंट्रीज़ यहाँ पर मिलकर क्लाइमेट चेंज को टैकल करेंगी अपने आपस में पार्टनरशिप करके। दोनों कंट्रीज़ मिलकर इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर आगे अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिखाएंगी, कोविड नाइन्टीन के रिकवरी में मदद करेंगी, इकॉनमी रिकवरी में यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं। फिर उसके बाद इन्होंने डिस्कस किया है कि हम अपनी 2030 तक का टारगेट लेकर चल रहे हैं भारत और यूके। वो टारगेट क्या है कि हम लोग एक तरीके से अपनी कनेक्टिविटी बढ़ाएंगे ट्रेड के मामले में, व्यापार के मामले में, इकॉनमी के मामले में, पीपल टू पीपल टाइज को इंक्रीज़ किया जाएगा, प्लस हेल्थ के ऊपर काम करेंगे, डिफेंस एंड सिक्योरिटी एरियाज के ऊपर भी हम लोग यहाँ पर फोकस रखने वाले हैं। प्लस उसके बाद दोनों कंट्रीज़ का जो ट्रेड पार्टनरशिप है या बायलेटरल कॉपरेशन है वो इंक्रीज़ किया जाएगा, मतलब आपस में व्यापार को इंक्रीज़ किया जाएगा। ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी, रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर जो सोलर एनर्जी है उसके ऊपर ये दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। और इससे पहले अभी फिर से आपको मालूम होगा जो यूके की फॉरेन सेक्रेटरी है लिज ट्रस, ये इंडिया के अंदर विजिट करी थी और उसके बाद इंडिया के साथ भी काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ था इसी क्लाइमेट चेंज को लेकर। नाउ वापस से ये सारी बातें डिस्कस करी हैं ये हमारे प्राइम मिनिस्टर और यूके के प्राइम मिनिस्टर ने। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। देखो यहाँ पर हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए क्योंकि आज के जो एडिटोरियल्स है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्टली एडिटोरियल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो कभी कभी वीडियो लंबा हो जाता है। देखो वीडियो का लेंथ मैटर नहीं करता, मैटर करता है आपका न्यूज़पेपर कवर हो रहा है, सारे आर्टिकल्स अच्छे से कवर हो रहे हैं जो कि हमारे सिलेबस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हैं या नहीं, ठीक है। इस चीज़ के ऊपर हमें मेन फोकस रखना होता है, अदरवाइज़ यहाँ पर मैं भी आपको हेडिंग पढ़ हेडिंग पढ़ पढ़ के यहाँ पर ख़त्म करवा सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर ऐसा करना नहीं है अपनों को, क्योंकि हम लोग यहाँ पर समझते हैं, देन उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे लोग वापस रीड रीड करते हैं न्यूज़पेपर को, तो उनको चीज़ें और अच्छे से समझ में आती हैं, ठीक है। वैसे यहाँ पर रीड नहीं भी करते हो तो भी यहाँ पर आपको चीज़ें एक क्लियरिटी आ जाती है चीज़ों के रिगार्डिंग, ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है अगर आप थोड़ा सा डिटेल में चीज़ों को एनालाइज करते हो तो। लेकिन सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर पूरा ही आर्टिकल आप लोगों ने कवर कर डाला है, ऐसा नहीं है। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो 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 आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसको हम लोग टोटल कवर कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे आर्टिकल्स मतलब कुछ खास नहीं होते, वहाँ पर आप सिर्फ एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेकर, हेडिंग की इन्फॉर्मेशन लेकर निकल सकते हो। जैसे यहाँ पर एक आर्टिकल दिया गया है, अभी यहाँ पर क्या हुआ, अगेन यहाँ पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ के बारे में बात हो रही है, मतलब सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स के बारे में बात हो रही है, जो कि अभी ग्लासगो के अंदर वो समिट हुआ है। वहाँ पर हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, इन्होंने अपना एक स्टेटमेंट डिलीवर किया और स्टेटमेंट डिलीवर किया है बेसिक के बिहाफ में। बेसिक क्या है, बेसिक यहाँ पर चार कंट्री का ग्रुप है, कौन कौन सा, बी ए से ब्राज़ील हो गया, एस से साउथ अफ्रीका हो गया, आई से इंडिया हो गया और सी से चाइना हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिक ये जो ग्रुप है इसके रिगार्डिंग, इसके बिहाफ में हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर ने एक तरीके से स्टेटमेंट दिया कि ये आज के टाइम पर जितनी भी कंट्री हैं ये डेवलपिंग इकॉनमीज़ हैं, आज के टाइम पर डेवलप हो रही हैं और काफ़ी हद तक पॉल्यूटर भी हैं, मतलब पोल्यूशन को हम लोग क्रिएट करते हैं, आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है। तो आज के टाइम पर हम लोग क्या करने वाले हैं, आने वाले टाइम पर फोकस रखेंगे इस पोल्यूशन को कम से कम किया जाए, एमिशन का रिडक्शन हो, इस चीज़ का हम लोग यहाँ पर फोकस रखने वाले हैं। लेकिन हो क्या रहा है ना, आज के टाइम पर जो हमारी रिचर सेक्शन वाली कंट्रीज़ हैं, जो एक तरीके से डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो हमारे ऊपर ज़्यादा प्रेशर डाल रही हैं कि हम लोग को पोल्यूशन कम करना होगा, खासकर इंडिया के ऊपर, चाइना के ऊपर ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है। ऐसा क्यों? पोल्यूशन का वो पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है, पॉपुलेशन के साथ साथ पोल्यूशन भी इंक्रीज़ हो चुका है। आने वाले टाइम पर पॉसिबिलिटी है पॉपुलेशन और इंक्रीज़ होगी तो डेफिनेटली पॉल्यूशन भी इंक्रीज होगा। तो यहाँ पर लगभग आप कह सकते हो यही स्टेटमेंट दिया गया कि हम लोग यहाँ पर कम करेंगे इन सारी चीज़ों को, साथ ही साथ जो है जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ठीक है, जो अभी मैंने आपको बताया था रिच कंट्रीज़ है, उनको यहाँ पर फोकस करना चाहिए, उनको यहाँ पर एक तरीके से सपोर्ट करना चाहिए डेवलपिंग कंट्रीज़ को, ताकि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वो क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें, ठीक है। तो इस आर्टिकल में मतलब इतना ही सही आप कवर कर सकते हो, ज़्यादा इसमें कुछ ऐसा नहीं है जो हम लोग एग्जाम के लिए पढ़ सकें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप जितने भी आर्टिकल देख रहे हो ना, सब पॉलिटिक्स से भरे हुए आर्टिकल हैं और ये हम हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो हम लोग इसको स्किप कर सकते हैं। उसके बाद पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल को कवर कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक आर्टिकल है जो रेस्क्यू गाइडेड प्लान है उसको लॉन्च किया गया गंगा रिवर डॉल्फिन के लिए, ठीक है। जो गंगेटिक रिवर डॉल्फिन है, एग्जैक्टली अगर हम इसकी बात करें, गंगेटिक रिवर डॉल्फिन आज के टाइम पर ना ये आई यू सी एन के रेड लिस्ट में आती है, मतलब कि इस डॉल्फिन को बहुत ज़्यादा खतरा है। अगर इस डॉल्फिन को आज नहीं बचाया गया, इस प्रजाति को आज हमने प्रोटेक्शन नहीं दी, तो ये आने वाले टाइम पर बहुत जल्द ही विलुप्त हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी ये प्रजाति। तो यहाँ पर इसको लॉन्च एक तरीके से इसको रेस्क्यू करने के लिए एक तरीके से काफ़ी सारी गाइडलाइंस या फिर रूल्स एंड रेगुलेशंस को लॉन्च किया गया है। होता क्या है, कभी-कभी ना ये जो डॉल्फिन है ये बहते बहते कनाल के अंदर फंस जाती हैं, ठीक है, वहाँ से निकालेंगे कैसे, उसको लेकर कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं। तो जो हमारी जल शक्ति मिनिस्ट्री है, ठीक है, उन्होंने मंडे में गाइडलाइंस को रिलीज़ किया है कि हम लोग सेफ रेस्क्यू करें और यहाँ पर जो भी बहुत सारी जो गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन होती है वो कहीं पर फंस जाती है, कैनाल्स के अंदर स्ट्रैंडेड हो जाती हैं, फंस जाती हैं, उनको कैसे यहाँ पर निकाला जा सकता है, उसके ऊपर कुछ गाइडलाइंस वगैरह प्रोवाइड करवाई हैं, ठीक है। नाउ ये जो गाइडलाइंस हैं, यहाँ पर ये बहुत साल का हमारा एक्सपीरियंस है, उसके बेसिस पर लेकर आए हैं। लगभग काफ़ी सारी जो ऐसी प्रकार की जो डॉल्फिन्स हैं काफ़ी बार यहाँ पर ये फंसी हैं ऐसे ही इरिगेशन कैनाल्स के अंदर, और बहुत सालों का एक्सपीरियंस है हम लोगों ने ऐसा निकाला है, तो उसी के रिगार्डिंग ये गाइडलाइंस प्रोवाइड करी हैं। उसके बाद इस रिवर डॉल्फिन के बारे में चर्चा की गई। अब ये डॉल्फिन के बारे में जो चर्चा की है मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Gangetic river dolphin article G S paper three के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज़, इस रिवर डॉल्फिन का साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम है प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका। ये जो रिवर डॉल्फिन है बेसिकली इसको सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था 1801 में, 1801 में। नाउ ये जो रिवर डॉल्फिन है ये गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना में पाई जाती है। उसके बाद कर्नाफुली, सांगू रिवर सिस्टम में पाई जाती है। ये जो रिवर सिस्टम है ये इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश के सिस्टम से यहाँ सभी जगह पर ये डॉल्फिन्स पाई जाती है। नाउ ये जो रिवर डॉल्फिन है ये सिर्फ और सिर्फ साफ सुथरे पानी में रहती है, ठीक है। और बोला जाता है कि ये अंधी होती है। अभी आप कहोगे अंधी होती है तो फिर ये कैसे डॉल्फिन आगे जाके अपना शिकार कैसे करती होगी? तो यहाँ पर ये जो डॉल्फिन एक साउंड प्रोड्यूस करती है, ये एक साउंड निकालती है, अल्ट्रासोनिक साउंड, और उसकी वजह से मान लो कोई इसके सामने ऑब्जेक्ट आ चुका है तो साउंड टकरा कर इसके पास वापस से रिफ्लेक्ट होता है, उसकी मदद से यहाँ पर ये आगे बढ़ती है और आगे चलती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये लोग हंट करती हैं, मतलब कि शिकार करती हैं by emitting ultrasound, ultrasonic sound. जो अल्ट्रासोनिक साउंड होती है उसको निकालती हैं, वो यहाँ पर किसी सामान पे टकराएगी, जैसे फिश पे या फिर कोई और आगे शिकार आ गया उस पर टकरा कर वापस से यहाँ पर इसके पास जाती है, इसको इंडिकेशन देती है। देन उसके बाद यहाँ पर ये इसके माइंड में वो इमेज बनती है, देन उसके बाद ये उस पर अटैक करती है। आई होप आपको ये समझ में आ चुका होगा। इसको हम लोग सूसू भी बोलते हैं। वाह, चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो पॉपुलेशन है गंगेटिक रिवर डॉल्फिन की वो लगभग 1200 से 1800 और ज़्यादा, मतलब थोड़ी सी और ज़्यादा आप लोग को देखने को मिलेगी। डेटा थोड़ा सा पुराना है जो मेरे पास है। अब उसके बाद बात करते हैं हम लोग इसकी इंपॉर्टेंस की। देखो यहाँ पे बोला गया है कि ये जो रिवर डॉल्फिन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे पता ये चलता है कि ये मतलब जिस भी पानी में ये है उससे पता चलता है वो पानी बहुत साफ़ सुथरा है, वो पानी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इस डॉल्फिन को फ्रेश वाटर में रहना ही पसंद है, ठीक है। इसको रिकग्नाइज़ किया गया है as the national aquatic animal 2009 में, ठीक है। तो 2009 में हमारी सरकार ने इसको नेशनल एक्वेटिक एनिमल बना दिया था, इसके बारे में ध्यान रखना है। आज के टाइम पर इनको खतरा क्या है, कभी कभी यहाँ पर जब हम लोग मछलियाँ वगैरह पकड़ते हैं तो फिशिंग नेट में ये भी फंस जाती हैं, बाई कैच कर लिया जाता है, या फिर पोल्यूशन काफ़ी बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन हो गया, एग्रीकल्चरल पोल्यूशन हो गया, लगातार रिवर वाटर में रिलीज़ हो रहा है, तो इसकी वजह से भी इनकी जान को काफ़ी हद तक खतरा बढ़ चुका है। आई होप आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। रिवर डॉल्फिन के बारे में आगे सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है, मैंने एक एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे दी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो यहाँ पर आप देख पाओगे, बात की गई है एक पर्सनैलिटी के बारे में, ठीक है। आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप लोग जान सकते हो एक, एक लेफ्टिनेंट कर्नल है भारत पिन्नू इन, भारत पन्नू इनका नाम है और यहाँ पर इन्होंने साइकिल चलाकर गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक एक सफ़र तय किया। तो गुजरात से अरुणाचल तक यहाँ पर गए हैं साइकिल से और कितने दिन में? नौ दिन सात घंटे पाँच मिनट। अगर नाइन बोले तो वैसे nine days seven hours and five minutes के अंदर यहाँ पर इन्होंने ये, ये डिस्टेंस कवर किया है। और लगभग ये कितने किलोमीटर्स का डिस्टेंस है तो थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड किलोमीटर्स का ये डिस्टेंस है। और इसी के साथ यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर गिनेस रिकॉर्ड बना दिया है, थर्ड गिनेस रिकॉर्ड बन चुका है कि इन्होंने यहाँ पर इतनी लंबी ये साइकिल चलाई है, ठीक है। तो एक सैल्यूट तो डेफिनेटली बनता ही है। आगे बढ़ेंगे, उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है, इसको आप लोग छोड़ भी सकते हो। ऑस्ट्रेलिया ने अभी कोवैक्सीन को रिकग्नाइज़ कर लिया है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया ने इंपॉर्टेंस दिया है भारत की कोवैक्सीन को आज के टाइम पर, तो उसी को लेकर ये चर्चा है, तो मतलब आगे की चर्चा करेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ खास ऐसा नहीं है। एक आर्टिकल ये है, एक आर्टिकल ये है कि जो पैराशूट यूनिट है आज के टाइम पर ये काम कर रहा है, जो हमारी आर्मी है वो लगातार यहाँ पर प्रिपेयर कर रही है। हमारी आर्मी लगातार एक तरीके से तैनात है, लगातार हम लोग अपनी आर्मी को इंक्रीज़ कर रहे हैं। कहाँ पर? ईस्टर्न लद्दाख वाले एरिया में। और वहाँ पर क्या चल रहा है, इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ऑफ, मतलब रेगुलरली रहता ही है, तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में स्टैंड ऑफ रहता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, इन सब चीज़ों को देखते हुए जो आर्मी है वो हमारी वो एयरबोर्न एक्सरसाइज को कंडक्ट कर रही है ईस्टर्न लद्दाख में। यहाँ पर आप देख पाओगे पचासवां पैराशूट ब्रिगेड है, ये एक तरीके से एक्सरसाइज के टाइम पर ही हुआ है। यहाँ पर लोगों को एक तरीके से पैराशूट से उतारा जा रहा है। यहाँ पर आप देख पाओगे इस इस प्रकार की चीज़ें करवाई जा रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है ना कि मंडे में जो ये एयरबॉर्न ट्रूप्स हैं इन सबको एक ड्रॉप जोन के अंदर डाला गया, लगभग चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पर यहाँ पर एक काम किया गया है। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि और भी बहुत सारे एयरक्राफ्ट्स वगैरह चीज़ों को ट्रांसपोर्ट किया गया है वहाँ पर। मतलब हम लोग अपने जो एक तरीके से और ज़्यादा प्रैक्टिस करके और ज़्यादा मजबूत हो रहे हैं अपने जो बॉर्डर एरियाज हैं वहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और ये देखनी होगी, ये जो एक तरीके से ड्रॉप है, ये यहाँ पर एक काफ़ी हद तक चैलेंजिंग ड्रॉप था, क्योंकि मतलब जो लोग ड्रॉप कर रहे थे वो एक चैलेंजिंग ड्रॉप है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा कम है, माइनस ट्वेंटी डिग्रीज़ का ये टेम्परेचर देखने को मिलेगा और जो ऊंचाई अलग है, तो यहाँ पर इसकी वजह से काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी। जो एक्सरसाइज है इसके अंदर ऑक्सीजन सिस्टम का भी इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। जब भी यहाँ पर कोई जंप करेगा नीचे तो उसमें ऑक्सीजन सिस्टम का भी इस्तेमाल होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक्सरसाइज की गई है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। ना जो ये पैराशूट ब्रिगेड है इसको हम लोग शत्रुजीत ब्रिगेड भी बोलते हैं, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। शत्रुजीत ब्रिगेड मतलब क्या है, इसके नाम से यहाँ पर क्लियर हो रहा होगा एनिमी से लड़ने के लिए, ठीक है। अच्छा, हम लोग इसको शत्रुजीत क्यों बोलते हैं मैं आपको बताता हूँ। इसके पीछे यहाँ पर एक छोटी सी स्टोरी है जहाँ पर पुरानी कैरेक्टर आता है शत्रुजीत, या जो कि एक तरीके से जीत है, वो किसी भी दुश्मन के ऊपर जीत हो तो उस वजह से यहाँ पर इसको शत्रुजीत ब्रिगेड बोला गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये ट्रूप्स होते हैं जो इन्होंने यहाँ पर इस प्रकार से प्रैक्टिसिंग की है एक तरीके से पैराशूट के थ्रू, तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो।
आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ, उसके बाद यहाँ पर आएंगे पेज नंबर 13 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन। देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक लौता आर्टिकल है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। तो जो श्रीलंका के फिशर लीडर्स हैं वो यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं इंडिया के एनवॉय से। तो मंडे में यहाँ पर ये बातचीत हुई है। फिशर लीडर्स हैं, India high commissioner Gopal Baglay ji भी हैं। तो मंडे में ये बातचीत हुई है कोलंबो के अंदर, मतलब श्रीलंका के अंदर ही ये सारा डिस्कशन हुआ है। किस चीज़ को लेकर हुआ है? तो श्रीलंका के जो फिशरमैन लीडर्स हैं उनका कहना यह है, उन्होंने अपनी चिंता दिखाई है कि भारत के जो फिशरमैन हैं, भारत के जो मछुआरे हैं, वो आज के टाइम पर बॉटम ट्रॉलिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, तो बॉटम ट्रॉलिंग का इस्तेमाल के रिगार्डिंग भारत को कुछ ना कुछ स्टेप लेने चाहिए, मतलब कि बॉटल ट्रॉलिंग को हम लोगों को ख़त्म करना चाहिए, इसको कम करना चाहिए, ऐसा यहाँ पर इंडिया के थ्रू कहना है। मैं आपको सब कुछ क्लियर करता हूँ। ये पाक स्ट्रेट के बारे में चर्चा हो रही है, ये क्यों चर्चा हो रही है, ये इशू के बारे में चर्चा हो रही है, ये क्या इशू है, मैं सब कुछ आपको क्रिस्टल क्लियर करने वाला हूँ। बस एक सेकेंड रुक जाओ, पिक्चर के थ्रू क्लियर करेंगे। यहाँ पर एक मिनट आते हैं हम लोग अपने पिक्चर पर। हाँ, जो ये डॉल्फिन है ना, अभी हमने गंगेटिक डॉल्फिन देखी थी, वो इस प्रकार के डॉल्फिन है। ये सारे पिक्चर्स वगैरह मैंने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर रखे हैं। ये देख पाओगे इंडिया का मैप है, ये नीचे के साइड का आपको देखने को मिलेगा। इधर तमिलनाडु हो गया और इधर केरला हो गया। नाउ तमिलनाडु से बहुत सारे जो मछुआरे होते हैं वो यहाँ पर फिशिंग करने जाते हैं। कहाँ पर? पाक बे में। पाक बे कौन सा एरिया है? तो पाक बे इंडिया और श्रीलंका के बीच वाला एरिया है, इसको पाक बे बोलते हैं या पाक स्ट्रेट भी आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। और इस एरियाज में बहुत ज़्यादा मछली पाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये लोग उसकी फिशिंग करने जाते हैं, देन उसके बाद उसको बेचकर अपनी कमाई करते हैं। ऐसी चीज़ें हम लोग देखते हैं। अब क्या हुआ कि यहाँ पर क्या होता है कि जो मछुआरे होते हैं, कभी कभी जो इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री होती है या फिर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो क्रॉस कर जाते हैं। एक बाउंड्री होती है, उस बाउंड्री के बाहर जाना अलाउ नहीं होता है, उसको इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री बोलते हैं। तो यहाँ पर वो क्रॉस कर जाते हैं, श्रीलंका की बाउंड्री में घुस जाते हैं और इसकी वजह से उन फिशरमैन को श्रीलंका अरेस्ट कर लेता है या फिर गोली मार देता है। ऐसे बहुत सारे डिस्प्यूट हम लोग को देखने को मिलते रहते हैं। तो फिशरमैन डिस्प्यूट ना श्रीलंका और इंडिया के बीच में एक सबसे बड़ा डिस्प्यूट है और लंबा चौड़ा डिस्प्यूट, बहुत पुराना डिस्प्यूट है, आज तक हम इसको रिजॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। अब इसी में एक और डिस्प्यूट है, इसमें क्या है, यहाँ पर <laughs> आप देख पाओगे भारत के मछुआरे हम जुगाड़बाजी में तो बहुत तेज़ हैं ही। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर फिशरमैन जाते हैं और उसका बॉटम ट्रॉलिंग कर जाते हैं। बॉटम ट्रॉलिंग मतलब हमने जाल डाला नीचे की साइड और फटाफट यहाँ पर मछलियाँ मछलियाँ सब कुछ खींच ली। मतलब क्या है इसका, तो ये पिक्चर देखो, इसमें क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हमने यहाँ पर बोट डाल लगाई, अब बोट में हमने क्या करा, नीचे ऐसे जाल डाला, नीचे जाल में पहिए लगे हुए हैं और बोट को घसीटते हुए ले जाओ आगे तक, बोट को बिल्कुल ले जाओ और ये जाल भी पीछे घसीटता हुआ आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो कि जाल तो आएगा, साथ ही साथ यहाँ पे मछलियाँ भी आएंगी, लेकिन हमें मछलियाँ ही चाहिए थी, हम बाकी सारा क्या क्या आ गया, मछलियों के साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। और इससे क्या होता है, जो हमारा मैरीन इकोसिस्टम है वो और ज़्यादा बर्बाद होता हुआ नज़र आ सकता है। ठीक है, जो नीचे और भी हमारे सारे कोरल रीफ्स होंगे और भी बहुत सारे एक्वाटिक प्लांट्स होंगे वो सब बर्बाद हो जाएंगे। इस प्रकार से हम लोग को ये कंसर्न देखने को मिलता है। तो मैरीन इकोसिस्टम हमारा बर्बाद होता है अगर इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर बॉटल बॉटम ट्रॉलिंग को करते हैं तो। इसको हम लोग बोलते हैं ट्रॉलर, ठीक है। बॉटम ट्रॉलिंग मतलब पानी के अंदर में इस प्रकार से ट्रॉलिंग की जाती है। I hope आपको क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पर इशू देखने को मिलता है। पाक स्ट्रेट क्या है सब कुछ आपको क्लियर हो जाना चाहिए। तो अभी यहाँ पर ये जो चिंता वाली बातें हैं इसको लेकर क्या सोल्यूशन निकल कर आना चाहिए, इसको लेकर यहाँ पर बातचीत चल रही है आज के टाइम पर। आगे बढ़ते हैं जी नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद आते हैं पेज नंबर 14 के ऊपर, that is business section. Economy के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखेंगे। एक लौता आर्टिकल है यहाँ पर, एक तरीके से जो पीएमआई है परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, इसके थ्रू एक स्टेटमेंट दिया है। अक्टूबर के अंदर जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुई है, लेकिन फिर भी जो जॉब लॉस है वो एक तरीके से कंटिन्यू रहा है, बरकरार रहा है। जॉब लॉस लगातार देखने को मिला है, लेकिन फिर भी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ थोड़ी सी ग्रो हुई है और इसकी वजह से अक्टूबर के महीने में जीएसटी का जो एक तरीके से रेवेन्यू है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। पेज नंबर वन पर ही एक छोटा सा आर्टिकल दिया हुआ है साइड में, नीचे की साइड में, ठीक है। वो किस चीज़ को लेकर है? जीएसटी को लेकर। अक्टूबर के महीने का जो जीएसटी रेवेन्यू है वो बहुत ज़्यादा हाई हुआ है, लगभग 1.3 लाख करोड़ के आसपास ये रेवेन्यू देखने को मिला है और ये सेकंड टाइम का हाईएस्ट रेवेन्यू है जब से हमने जीएसटी को लॉन्च किया है। कब लॉन्च किया था? 2017 में, तब से अभी तक का सेकंड हाईएस्ट रेवेन्यू है। ये सब हो पाया है क्योंकि हमारी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ लगातार बढ़ी हैं उसकी वजह से। अब कौन कौन सी एक्टिविटीज़ बढ़ी हैं इसके ऊपर फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है नहीं। यहाँ पर सारे परसेंटेज दिए हुए हैं और ये चेंज होते रहते हैं। ये मंथली वाइज डेटा है, ये रेगुलरली चेंज होता रहता है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर बिल्कुल फोकस नहीं करना है। आइडिया रखो एक छोटा सा और उसके बाद हटाओ आर्टिकल को। अब चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन के ऊपर, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। आज हम लोग काफ़ी सारे एडिटोरियल्स को कवर करने वाले हैं। यहाँ पे बात की गई है जी ट्वेंटी मीटिंग के बारे में, कश्मीर के इशू के बारे में डिस्कशन किया गया है। आज के टाइम पर कश्मीर में किस किस चीज़ों को लेकर काफ़ी सारी दिक्कतें हैं, चाइना, अफगानिस्तान, पाकिस्तान का क्या रोल है उसके बारे में डिस्कशन किया गया है। टू द पॉइंट बात करने की कोशिश करूंगा। ये आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त है। आज का आपने थंबनेल भी देखा होगा। इंडिया के अंदर जो ग्राउंड वाटर क्राइसिस है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ग्राउंड वाटर क्राइसिस को कैसे हम टैकल कर सकते हैं, इस आर्टिकल से तो इन्फॉर्मेशन ली है, साथ ही साथ मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन प्रिपेयर करी है, वो सब आपको यहाँ पर नोट्स के फॉर्म में बताने वाला हूँ। उसके बाद एक आर्टिकल ये चर्चा में कुछ खास नहीं है, जापान के अंदर एक प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं, कौन है वो आपको मालूम होगा, फुमियो किशिदा। उसके बाद दो आर्टिकल ये हैं, ठीक है, जो इसको हम डिस्कस करेंगे, एकदम टू द पॉइंट बात बताने की कोशिश करूंगा। क्रिप्टो करेंसी के बारे में चर्चा की गई है, ठीक है, क्यों आज के टाइम पर सरकार क्रिप्टो करेंसी को एक्सेप्ट नहीं करती है और आज के टाइम पर आपको मालूम भी होगा आरबीआई ने जो है बिल्कुल नकार दिया है, हम लोग क्रिप्टो करेंसी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल दिया हुआ है जो सेंसस है, ठीक है, ये कास्ट का कास्ट को काउंट करना ये को मैटर करता है। मैं आपको दो तीन चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा, सेंसस के बारे में दो तीन इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करने वाला हूँ।
आगे बढ़ते हैं, अब स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। जो सबसे पहला एडिटोरियल है वो बात करता है जी ट्वेंटी मीटिंग के बारे में। तो जी ट्वेंटी मीटिंग अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही है। बाय the way आज मैं जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के बारे में नहीं बताऊंगा क्योंकि कल भी मैंने आपको बताया था, परसों भी बताया था और उससे पहले ही बताया था। लगातार तीनों दिन के वीडियोज़ अगर आपने देखे होंगे तो लगातार तीनों दिन मैंने जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के बारे में बताया है। तो आज आप लोग मुझे बताओगे जी ट्वेंटी के अंदर जितनी भी कंट्रीज़ है उन सभी के नेम नीचे कॉमेंट सेक्शन में। ओके, तो यहाँ पर ये जो एक तरीके से मीटिंग हुई है उसके बाद यहाँ पे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग हुई है। तो जी ट्वेंटी मीटिंग के अंदर सबसे पहला डिस्कशन हुआ है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को लेकर कि सारी जो बीस के बीस देश हैं ये सब मिलकर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से लड़ेंगे। मेजर टैक्स एग्रीमेंट हुआ है, फिफ्टीन परसेंट मिनिमम टैक्स एग्रीमेंट रखा गया। ये क्या है आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पर इन सब कंट्रीज़ ने मिलकर एक फोकस रखा है कि हम सब मिलकर फोकस रखेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के ऊपर, कंट्रीज़ इकोनॉमिक की ग्रोथ के ऊपर यहाँ पर फोकस रखेंगी। मतलब कि कंट्री के अंदर जो प्रोडक्शन वगैरह है, जो ग्रोथ है वो अच्छे से हो पाए, कंट्रीज़ ग्रो कर पाएँ। उसके बाद यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ का रोल आया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फोकस रखा है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा लगभग अपनी चालीस परसेंट से ज़्यादा ग्लोबल पॉपुलेशन को कोविड नाइन्टीन अगेंस्ट में वैक्सीन दे पाएँ, ठीक है। और लगभग हम लोग सत्तर परसेंट तक यहाँ पर दो हज़ार बाईस के बीच वाले साल तक, मतलब सॉरी दो हज़ार बाईस का जो मिड वाला समय रहने वाला है, वहाँ तक हम लोग सत्तर परसेंट तक लोगों को ये वैक्सीन दे पाएँ, ये फोकस रखने वाले हैं हम लोग। दुनिया भर में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन मिल पाएगी तो इससे और ज़्यादा हम लोग एक तरीके से थोड़ा सा संतुष्ट हो पाएंगे और वैक्सीन मिल जाएगी लोगों को, तो डेफिनेटली यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोगों को कोविड के अगेंस्ट में प्रोटेक्शन भी मिल जाएगी। साथ ही साथ जी ट्वेंटी कंट्रीज़ ने मिलकर फोकस रखा है कि जो वैक्सीन की सप्लाई है वो लगातार होंगी। डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर वैक्सीन्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई की जाएगी ताकि डेवलपिंग कंट्रीज़ आज के टाइम पर जो प्रॉब्लम से जूझ रही हैं उन प्रॉब्लम से टैकल कर सकें। क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ी दिक्कत है, उसको लेकर भी चर्चा हो ही रही है और उसका कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज छब्बीस की मीटिंग हुई है, वहाँ पर भी डिस्कशन यही हुआ है कि किस प्रकार से पोल्यूशन को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद जो ये ग्रुप लीडर्स हैं इन्होंने मिलकर यहाँ पर बोला है ये सब मिलकर इकट्ठा करेंगे हंड्रेड बिलियन डॉलर अ ईयर, एक साल के अंदर हंड्रेड बिलियन डॉलर ये कलेक्ट किया जाएगा और इससे ग्रीन टेक्नोलॉजी को प्रमोट किया जाएगा, ठीक है। और एक तरीके से जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है उनको ये फाइनेंस करने वाले हैं, पैसा प्रोवाइड करवाने वाले हैं ताकि डेवलपिंग कंट्रीज़ आज के टाइम पर अपने चैलेंजेस को टैकल कर पाएँ। ओके, ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। देन उसके बाद कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज छब्बीस के बारे में मेंशन किया गया। ये मैंने अभी आप लोगों को पेज नंबर वन पे ही पढ़ाया था कि अभी यहाँ पर जी ट्वेंटी समिट के बाद तुरंत ही सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो के अंदर ये मंडे में हुआ है। देन उसके बाद यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सारा डिस्कशन रखा, प्राइम मिनिस्टर ने काफ़ी सारे बातें बोली हैं, वो मैंने अभी आपको पेज नंबर वन पे कवर करवा दिया है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कोविड नाइन्टीन की रिकवरी के बारे में चर्चा हुई, ये हम लोग को पता चल गया है। साथ ही साथ जी ट्वेंटी कंट्रीज ने मिलकर फोकस रखा है कि यहाँ पर ये लोग पंद्रह परसेंट मिनिमम टैक्स रेट रखने वाले हैं। मतलब क्या है इसका मतलब ये है बहुत सारी कंट्रीज, पहले क्या हुआ करता था, मान लो गूगल जैसी कंपनी हो गई, बहुत बड़ी कंपनी हो गई, अब यहाँ पर इसको अपना रेवेन्यू, अपनी कमाई शिफ्ट करनी है, तो ये कहाँ पर शिफ्ट करना चाहेगा? ये ऐसी जगह पर शिफ्ट करना चाहेगा जहाँ पर टैक्स कम लगे। ऑब्वियसली टैक्स कम लगेगा तो इसकी रेवेन्यू, इसके पास ज़्यादा पैसा बचेगा, इसकी रेवेन्यू डेफिनेटली इंक्रीज होगी, तो यही फोकस रखेगा। इस वजह से होता क्या है, बहुत सारी कंट्रीज, फॉर एग्जाम्पल नॉर्वे, उसके बाद यहाँ पर स्वीडन, कुछ इस प्रकार की यहाँ पर एक कंट्रीज़ है ना जो कि टैक्स को कम से कम लगाती हैं, सात आठ परसेंट टैक्स लगाती हैं। अब यहाँ पर यूएसए हो गया, यूएसए बहुत ज़्यादा टैक्स लगाता है, इंडिया के अंदर काफ़ी टैक्स लगता है। तो क्या होता है, जो ये कंपनीज है, बड़ी बड़ी कंपनीज, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ गूगल का एग्जाम्पल होता है बड़ी बड़ी कंपनीज का। तो बड़ी बड़ी कंपनीज क्या करेंगी, यहाँ पर कोशिश करेंगी हम लोग अपना रेवेन्यू दूसरी कंट्रीज़ के अंदर शिफ्ट कर सकें, ऐसी कंट्रीज़ में जहाँ पर टैक्स रेट बहुत ज़्यादा कम हो। तो ये प्रॉब्लम काफ़ी बढ़ चुकी थी, बड़ी बड़ी कंपनी सब यहाँ पर इन्हीं कंट्रीज़ के अंदर शिफ्ट हो रही थी। इससे क्या हो रहा था, ऑब्वियसली जो ये कंट्रीज़ हैं जहाँ पर टैक्स रेट ज़्यादा है इनको नुकसान होगा। इस चीज़ को देखते हुए जी ट्वेंटी कंट्रीज़ की बैठक हुई, इन्होंने मिलकर डिस्कशन किया कि अब ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ पर जो तुम लोग ये नॉर्वे या स्वीडन या फिर ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ जो कि लगभग छः सात परसेंट टैक्स लगा रहे हो, अब ऐसा नहीं होगा। अब आपको मिनिमम टैक्स, ठीक है, यहाँ पर बात चर्चा की गई आर्टिकल में मिनिमम के बारे में, मिनिमम टैक्स आपको पंद्रह परसेंट रखना होगा, पंद्रह परसेंट से कम रख नहीं सकते हो। अब ये जो यहाँ पर कंपनीज हो गई बड़ी बड़ी, ये भी देख पाएंगे पंद्रह परसेंट यहाँ पर देना पड़ रहा है और यहाँ पर भी हम लोगों को सत्रह अठारह इतना ही देना पड़ रहा है, तो इससे अच्छा हम लोग यहाँ पर चले जाएं बड़ी कंट्रीज़ के अंदर, क्योंकि यहाँ पे हमें फैसिलिटीज़ भी ज़्यादा मिलेगी, हमारा जो ग्रोथ है वो भी बढ़ेगी। तो ये फोकस रखा गया है। तो मतलब मिनिमम पंद्रह परसेंट टैक्स रेट देना ही, मतलब लेना ही लेना है, चार्ज करना ही करना है। तो ये यहाँ पर फोकस रखा गया है ताकि सबके अंदर इक्वालिटी आए, ऐसा ना हो कि एक ही कंट्री के अंदर ये सारी जो कंपनीज है ये सारी शिफ्ट हो रही हों। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। तो जी ट्वेंटी मीटिंग के बारे में हमने क्लियर किया, कोप ट्वेंटी सिक्स के बारे में मीटिंग किया, क्लियर किया, तो इसके बारे में यहाँ पर ये चर्चा की है। होप करते हैं हम लोग कि आने वाले टाइम पर ये सारी चीज़ें अच्छे से इंप्लीमेंट हो और हम लोगों को, सभी लोगों को एक फ़ायदा देखने को मिल सके। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर यहाँ पर देखो आज के टाइम पर वाटर क्राइसिस को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। ठीक है, हमने यहाँ पर देखा कंट्री के अंदर जो ग्राउंड वाटर क्राइसिस है वो ज़्यादा बढ़ चुके हैं। आर्टिकल में ना ऑथर ने यहाँ से लेकर यहाँ तक चीज़ों को काफ़ी अच्छे से समझाया है। उसके बाद यहाँ पर एग्जाम्पल देने चालू कर दिए जो कि हमारे काम के हैं नहीं। अब मैं आपको अलग से कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊंगा। इस आर्टिकल की कुछ इन्फॉर्मेशन है, प्लस उसके बाद अलग से आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल रही है। आर्टिकल बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। भारत के अंदर जो ग्राउंड वाटर क्राइसिस है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और इंडिया आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है ग्राउंड वाटर के ऊपर, और डिपेंडेंट होने की वजह से ही आज के टाइम पर ये क्राइसिस है, पानी लगातार कम हो रहा है। और इससे होगा क्या, इससे अभी तो प्रॉब्लम दिख नहीं रही है, लेकिन आने वाले टाइम पर डेफिनेटली बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। डेफिनेटली आज के टाइम पर भी प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन आने वाले टाइम पर ये जो प्रॉब्लम्स है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएंगी। बात करते हैं ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि यहाँ पर नई रिसर्च कंडक्ट करी गई है कि जो ग्राउंड वाटर है वो काफ़ी तेज़ी से डिप्लीट हो रहा है, मतलब कि और कम हो रहा है। और ये दुनिया भर में काफ़ी से सबसे ज़्यादा जो ये काम हो रहा है वो इंडिया के अंदर देखने को मिल रहा है। ग्राउंड वाटर एग्जैक्टली क्या होता है, जो हमारे सतह के नीचे ग्राउंड के अंडर में यहाँ पर पानी प्रेजेंट है, उस वजह से इसको ग्राउंड वाटर बोला गया है। यहाँ पर ये जो वाटर है एक तरीके से रॉक्स वगैरह के थ्रू निकलता है, सॉइल वगैरह के थ्रू निकलता है, उसके बाद यहाँ पर हमारे ज़मीन के अंदर नीचे, सॉरी ज़मीन के नीचे जो है स्टोर हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारी रॉक्स होती हैं जो कि ग्राउंड वाटर एक तरीके से आ, मतलब जिसमें यहाँ पर ग्राउंड वाटर वगैरह स्टोर होता है, उन रॉक्स को हम लोग बोलते हैं एक्वीफर। मैं आपको स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ। मान लो यहाँ पर एक ग्राउंड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, बहुत सारी छोटी छोटी रॉक्स होती हैं और इसके अंदर यहाँ पर पानी मॉइस्चर जो है प्रेजेंट हो जाता है और उसका जो ये रॉक है बेसिकली इन जो रॉक है इनको हम लोग बोलते हैं एक्वीफर। इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। एक्वीफर यहाँ पर सैंड, स्टोन, इन सब चीज़ों से बने हुए होते हैं, छोटे छोटे जो, जो कंकड़ होते हैं, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे तो जो ये ग्राउंड वाटर है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी पानी के अंदर काफ़ी तेज़ी से डिप्लीशन देखने को मिल रहा है, कमी देखने को मिल रही है। स्टैटिस्टिक्स क्या बताता है, मतलब यहाँ पर कुछ फैक्चुअल एनालिसिस है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे एग्जाम में हम लोग इसको डेफिनेटली इस्तेमाल कर सकते हैं। फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि वो डेटा फिक्स्ड है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें स्टैटिस्टिक्स की, तो जो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation है, जिसको यूनेस्को बोलते हैं, इन्होंने यहाँ पर एक रिपोर्ट पब्लिश करी है, वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट। इसने बताया भारत आज के टाइम पर एक लार्जेस्ट एक्सट्रैक्टर है ग्राउंड वाटर का। ज़मीन से हम लोग बहुत ज़्यादा पानी निकाल रहे हैं और भारत इस मामले में दुनिया भर में सबसे आगे है और इसी की वजह से इंडिया के अंदर ग्राउंड वाटर ज़्यादा तेज़ी से डिप्लीट हुआ है। उसके बाद भारत के बाद आप देख पाओगे India, China, Pakistan, Iran, Bangladesh, ये मेजर कंज्यूमर्स के अंदर आते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्राउंड वाटर को एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है, निकाला जा रहा है। लगभग भारत के अंदर भी बहुत सारे शहर हैं जहां पर ग्राउंड वाटर बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है और बहुत तेज़ी से निकाला भी गया है, ऐसा यहां पर बताया गया आ, कुछ रिपोर्ट्स ने। उसके बाद बताया गया जो 75% हाउस होल्ड्स हैं, ठीक है, इनके पास ड्रिंकिंग वाटर ही नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है अपने घरों में। 84% जो रूरल हाउस होल्ड है, गाँव के अंदर आपको बहुत सारे घर देखने को मिलेंगे, उनके पास वाटर वाला जो पाइपलाइन होती है वो नहीं देखने को मिलेगा। 70% भारत के अंदर जो वाटर है यानी जो पानी है वो कॉन्टामिनेटेड है, दूषित है, गंदा पानी है, ठीक है, उस ये यहाँ पे बताया गया। उसके बाद यहाँ पर इसी वजह से जो कंट्री की रैंक है ना, किसके अंदर, वाटर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर, वो 122 में से 120 रैंक आई है इंडिया की। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इस वजह से यहाँ पर ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। 2030 तक कंट्री की जो वाटर डिमांड है, अगर इस प्रकार से चीज़ें चलती नहीं तो वो डबल हो जाएगी। डबल होने के बाद यहाँ पर डेफिनेटली सप्लाई भी चाहिए होगी और इससे बहुत सारा लॉस होने वाला है। वाटर स्कैर्सिटी तो देखने को मिलेगी, साथ ही साथ इकोनॉमिक लॉस भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंस क्या है इसका, तो ग्राउंड वाटर का इंपॉर्टेंस यहाँ पर देख पाओगे। ग्राउंड वाटर आज के टाइम पर डेफिनेटली यूज़ होता है, लेकिन एक लिमिटेड वे में यूज़ होता है। लेकिन यहाँ पर अगर ज़्यादा मतलब किसी ऑब्वियसली हर चीज़ की है, किसी की चीज़ भी अति कर दोगे तो वहाँ पर वो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ही पड़ेगा। जो ग्राउंड वाटर है वो लगातार यहाँ पर सपोर्ट करता है लाइवलीहुड्स को, लगभग 26 करोड़ फार्मर्स को सपोर्ट करता है, एग्रीकल्चरल लेबर्स को यहाँ पर सपोर्ट करता है। यहाँ पर जो फार्मर्स है वो इरिगेशन, सिंचाई वगैरह करते हैं ग्राउंड वाटर का यूज़ करके। ग्राउंड वाटर यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वाटर सोर्स है भारत के अंदर। हम लोग लगभग, मैंने बताया ना, 63% जो पानी है वो हम लोग इरिगेशन के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, सिंचाई के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। 80% जो रूरल और अर्बन यहाँ पर घर हैं, मतलब शहरों के अंदर, गाँव के अंदर जो घर हैं, वहाँ पर यहाँ पर ग्राउंड वाटर के थ्रू ये पानी सप्लाई हो रहा है। उसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ों के अंदर वाटर का सप्लाई हो रहा है, ये आप लोग को एक आइडिया रखना ही रखना है। लेकिन क्वेश्चन ये है, ये पानी आखिर आखिरकार कम क्यों हो रहा है, डिप्लीट क्यों हो रहा है? डिप्लीट होने का पीछे का रीज़न सबसे पहला यह है डिमांड इंक्रीज़ हो रही है। ऑब्वियसली यहाँ पर डिमांड इंक्रीज़ हो रही है और ज़्यादा हम लोग प्रोडक्शन कर नहीं पा रहे हैं और वाटर यहाँ पर इंक्रीज़ हो नहीं पा रहा है और डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है, तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या होगा, वाटर कम होता ही नजर आएगा, ग्राउंड वाटर रिसोर्स डिप्लीट होता हुआ नजर आएगा। आज के टाइम पर हमारी चाहे वो इंडस्ट्रियल डिमांड हो चाहे वो एग्रीकल्चरल नीड हो, ये दोनों ही बढ़ चुकी हैं, इसकी वजह से ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो रहा है। उसके बाद हमारे पास ज़्यादा स्टोरेज फैसिलिटीज़ है नहीं, उसकी वजह से भी ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो रहा है। आज के टाइम पर हम लोग ये नहीं समझ पा रहे इसको हम लोग कैसे कैसे अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन देखने को मिला। ग्रीन रिवॉल्यूशन मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर एक क्रांति। एग्रीकल्चर तेज़ी से हमारा ग्रो हुआ है। भारत आज के टाइम पर एग्रीकल्चर के मामले में नंबर वन पर चल रहा है। बहुत सारा एक्सपोर्ट हम लोग दुनिया भर में एग्रीकल्चर के सेक्टर में करते हैं। तो जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है इसने यहाँ पर सपोर्ट किया कि हम लोग बहुत सारी फसलों को उगाएं, लेकिन उन फसलों में पानी की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। वो है वाटर इंटेंसिव क्रॉप जिसको हम लोग बोलते हैं, जो ऐसी फसलें जहाँ पर पानी की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है। तो ये फसलें काफ़ी उगाई गई हैं, इसकी वजह से भी यहाँ पर हमने पानी का डेफिनेटली इस्तेमाल काफ़ी किया है, उसकी वजह से वाटर डिप्लीशन देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पर सरकार एमएसपी देती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस देती है, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर सब्सिडीज़ मिल रही हैं, इसकी वजह से क्या है यहाँ पर पानी का और ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। उसके बाद वाटर जो कॉन्टेमिनेशन है, मतलब कि एक तरीके से पानी आज के टाइम पर गंदा बहुत ज़्यादा है और एक तरीके से गंदा पानी एक तरीके से बढ़ चुका है और बहुत सारे रीज़न है। वाटर पोल्यूशन लगातार इंक्रीज हो रहा है, उसके पीछे के बहुत सारे रीज़न है। इसकी वजह से भी जो हमारा ग्राउंड वाटर है वो अनयूजेबल है, उसको यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, वो डैमेज होता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद हमारे पास कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है। हमारे पास एक प्रॉपर लॉज होने चाहिए थे कि आप ग्राउंड वाटर को इतने तक इस्तेमाल कर सकते हो, तो हम लोग चीज़ों को थोड़ा अच्छे से लेकर चल पाते हैं। वो आज के टाइम पर है नहीं हमारे पास, तो भरपूर यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है। उसके बाद लगातार पेड़ों की कटाई हो रही है, एग्रीकल्चर में सही से अपने मेथड इस्तेमाल कर नहीं रहे हैं, एग्रीकल्चर से भी पोल्यूशन निकल रहा है। उसके बाद बहुत सारी इंडस्ट्रीज से यहाँ पर केमिकल एफ्लुएंट्स निकल रहे हैं, ये सब कहाँ पर जा रहे हैं, ग्राउंड वाटर में जा रहे हैं। इससे यहाँ पर ग्राउंड वाटर और ज़्यादा डैमेज हो रहा है और वो अनयूजेबल बन चुका है, मतलब उसका हम लोग यूज़ ही नहीं कर सकते हैं, तो वो किस काम का है ना। अब उसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है, इंपैक्ट क्या है कि इंडिया का जो रैंक है वो आप लोगों को देखी गई, 122 में से 120 रैंक आई है वाटर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर, तो ये है यहाँ पर इंपैक्ट पड़ रहा है। लगभग यहाँ पर 2 लाख लोग यहाँ पर हर साल डेथ हो रही है, 2 लाख लोगों की। क्यों? क्योंकि वो गंदा पानी कंज्यूम कर रहे हैं, उसकी वजह से हर साल 2 लाख लोगों की डेथ हो रही है। उसके बाद आप देख पाओगे ये एक सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है। क्वेश्चन ये है कि सर इसके सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं। सॉल्यूशंस ये है कि आप लोगों को कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शंस लगाने होंगे, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आने होंगे, कुछ डार्क जोन सेट करने होंगे कि यहाँ पर आप लोग ज़्यादा ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसके बाद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारी चीज़ें लेकर आनी पड़ेंगी, जैसे कि यहाँ पर वाटर लॉगिंग के इश्यूज होता है, सैलिनिटी होती है, एग्रीकल्चरल टॉक्सिन्स होते हैं, यहाँ पर मतलब कि जो भी पोल्यूशन हो रहा है, ठीक है, पोल्यूशन निकल कर आ रहा है, उन सारे पोल्यूशन को आपको जो है सॉल्व करना होगा, उनके रिगार्डिंग आपको एक सोल्यूशन लेकर आना होगा। उसके बाद रिसर्च कर सकते हो कि हम लोग क्या क्या और पॉलिसी लेकर आ सकते हैं इसके ऊपर।
तो वाटर डिप्लीशन को एक तरीके से और कट कर सकते हो, जो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर आप सब्सिडीज़ दे रहे हो उसको रिड्यूस करो, तब यहाँ पर इरिगेशन वगैरह थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आएगा। और तरीका दूसरा है कि हम लोगों का एग्रीकल्चर सेक्टर भी ग्रो हो, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर में होता क्या है, भरपूर पानी का इस्तेमाल हो रहा है, भर भर के पानी निकल रहा है, ठीक है, तो वो नहीं करना है। हम लोग उसकी जगह क्या कर सकते हैं, माइक्रो इरीगेशन टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे ड्रिप इरीगेशन होता है। ड्रिप मतलब यहाँ पर मशीन लगा दी जाती है, उसमें छींटे छींटे पड़ती हैं, उसमें पानी का बहुत प्रॉपरली और ऑप्टिमाइज यूजेबल होता है, मतलब बहुत आराम तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं और मतलब इफेक्टिव वे में यूज़ हो पाता है, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। तो यहाँ पर इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। ना उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है कश्मीर के अंदर आज के टाइम पर बहुत सारे इश्यूज़ देखने को मिलते हैं और जितने भी यहाँ पर इश्यूज़ हैं उसके पीछे बहुत सारे कॉम्प्लेक्स रीजंस हैं। वो रीजंस क्या क्या है यहाँ पर ये ऑथर साहब ने बताए हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर ऑथर ने डिस्कस किया कि कश्मीर के अंदर आज के टाइम पर, वैसे आर्टिकल क्यों चर्चा में है, क्योंकि कश्मीर में आज के टाइम पर बहुत सारे इशूज़ देखने को मिले, बहुत सारा वायलेंस हुआ है, बहुत सारे सिविलियंस की जान गई है, बहुत सारे हमारे आर्म फोर्सेस की जान गई है, उस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में और इन सबको मारा गया है टेररिस्ट के थ्रू। और ऐसी चीज़ें ना बहुत पहले देखने को मिलती थी, नाइनटीन नाइन्टीज़ में ऐसा हुआ करता था, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आप देख पाओगे, मतलब नाइनटीन नाइन्टीज़ में इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती थी। वहाँ पर एक्सोडस किया गया, लोगों को मार के भगाया गया, कश्मीरी पंडित्स वहाँ से निकल कर आए, ठीक है, उनके ऊपर काफ़ी वॉयलेंस हुआ तो वो लोग वहाँ पर छोड़ छोड़ के निकल कर आए, माइग्रेंट लेबर्स यहाँ पर छोड़ कर निकल कर आए कश्मीर को, क्यों? क्योंकि उनको अपनी जान का खतरा था, ठीक है। लगातार यहाँ पर एक तरीके से उनके ऊपर वॉयलेंस क्रिएट हो रहा था, लगातार यहाँ पर उनके ऊपर अटैक्स हो रहे थे, ठीक है। हालांकि यहाँ पर इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग हमारे पास कोई चीज़ें मतलब आप कह सकते हो कि आ, हम लोगों को ये ये भी देखने को मिला है जो मिलिटेंसी है, मिलिटेंट्स उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है, उसकी वजह से ये चीज़ें और ज़्यादा इंक्रीज़ हुई हैं, ये वॉयलेंस और ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है, इसकी वजह से लोगों ने यहाँ पर कश्मीर को छोड़ा था। उसके बाद यहाँ पर हमने कश्मीर के अंदर शांति बनाने के लिए आर्टिकल 370 और 35 ए को इन ऑपरेट कर दिया था, ठीक है, मतलब हमारे पास आर्टिकल तो है लेकिन वो इन ऑपरेट हो चुका है, ठीक है, तो इन ऑपरेट कर दिया था। उसके बाद हमने यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर को दो यूनियन टेरिटरीज में बना दिया, एक हमारे पास आ गया जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा लद्दाख वाला एरिया आ गया, ठीक है, वो भी यहाँ पर ये चीज़ें मेंशन करी गई, लगातार मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ। उसके बाद बोला गया ऑथर के थ्रू कि यहाँ पर आपने देखा कि देखो लगातार जैसे आपने आर्टिकल 370 को हटाया, बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए, बहुत कुछ हुआ, लेकिन क्या वॉयलेंस कम हुआ है? लेकिन वॉयलेंस अभी भी कम नहीं हुआ है, क्योंकि हमने अभी दो तीन दिन पहले ही देखा है बहुत सारे इश्यूज देखने को मिल रहे हैं, वॉयलेंस लगातार कंटिन्यू है, हालांकि कम हुआ है अगर उसे कंपेयर करें पहले से तो, लेकिन वॉयलेंस अभी भी कंटिन्यू है, तो ये हमें फोकस रखना होगा इसके ऊपर, ठीक है, ये यहाँ पे बताया गया है। और हालांकि यहाँ पर और भी चीज़ें बताई है, देखो हमने यहाँ पर शांति बनाने के लिए ऐसा काम किया था और ऐसा काम करना ज़रूरी भी था, पहले ऐसा काम किसी ने किया भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर हिस्ट्री बताती है काफ़ी लंबे समय से कोई भी यहाँ पर बहुत सारे लोग फेल हो चुके थे यहाँ पर इस एरिया इस चीज़ को बदलने में, लेकिन आज के टाइम पर यहाँ पर प्रेजेंट गवर्नमेंट ने एक काम करके दिखाया है। ये मैं बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर ये आर्टिकल 370 इन ऑपरेट होने के बाद बहुत सारी रिपोर्ट्स बताती हैं, चाहे वो हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट हो, रिसेंटली यहाँ पर एक रिपोर्ट भी कवर की गई थी, ठीक है, मैंने रीड करी थी वो रिपोर्ट, रिपोर्ट में बताया गया था काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से मतलब आ, मतलब ऑनेस्टली यहाँ पर सुधार वहाँ पर काफ़ी सारा देखने को मिला है। उसके बाद यहाँ पे बात करें, अब यहाँ पर क्या है, इस कश्मीर वाले रीजन के अंदर बहुत सारे कंट्री के थ्रू हमें इशूज़ देखने को मिलता है। पाकिस्तान पाकिस्तान एक सबसे बड़ा खतरा है। पाकिस्तान की वजह से काफ़ी सारा वॉयलेंस हमारे कंट्री के अंदर बढ़ा है। पाकिस्तान यहाँ पर एक सबसे बड़ा फैक्टर है जो कि कश्मीर के अंदर वॉयलेंस इंक्रीज हुआ है उसके पीछे का, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारे लेसन्स हम लोग पहले से ले सकते हैं क्योंकि बहुत सारे इंसिडेंट्स पाकिस्तान के थ्रू पहले से हम लोग को देखने को मिले हैं और वो आज के टाइम पर इश्यूज़ और ज़्यादा इंक्रीज़ हुए हैं। और करंट टाइम पे आप देख पाओगे पीओके वाला रीजन भी यहाँ पर पाकिस्तान ने हथियार रखा है, वो भी आप लोगों को मालूम होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक तरीके से हम लोग एक अच्छा सा फोकस कर सकते हैं, अपना जो हिस्ट्री है उसको एनालाइज कर सकते हैं और उसके बाद आगे हम लोग कुछ अपने लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट कर सकते हैं पाकिस्तान को टैकल करने के लिए। ये चीज़ें यहाँ पर मैंशन की गई हैं क्योंकि वहाँ से टेररिज्म बढ़ता है तो डेफिनेटली कश्मीर के अंदर वो टेररिज्म देखने को मिलता है, बहुत सारे बम्बार्डिंग वगैरह देखने को मिलती है और जो लाइन ऑफ कंट्रोल वाला एरिया है वहाँ पर लगातार गोलियाँ वारियाँ चलती रहती हैं, उसकी वजह से बहुत सारे डिस्प्यूट्स हमेशा से ही देखने को मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पर कश्मीर एक काफ़ी मतलब एक तरीके से अनस्टेबल सा रीजन बन चुका था एक टाइम पर और आज के टाइम पर थोड़ा बहुत सुधार है, लेकिन यहाँ पर फिर भी बात करें चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये तीन कंट्रीज़ हैं जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पर सबसे खतरा है हमारे कश्मीर वाले रीजन के लिए, ठीक है। यहाँ पर जो वायलेंस है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लगातार इंक्रीज़ हुआ है और उसके पीछे का एक रीज़न आपको तालिबान का देखने को मिलेगा। हुआ क्या है, हाल ही में अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का टेक ओवर हुआ, तालिबान ने अफगानिस्तान के ऊपर पूरी तरह से कंट्रोल किया है और इसकी वजह से काफ़ी सारे बदलाव हुए हैं। नाउ इससे फोकस ये रखा जा रहा है कि आने वाले टाइम पर कश्मीर के अंदर और भी बहुत सारे डिस्प्यूट्स और भी बहुत सारे टेररिज्म एक्टिविटीज़ बढ़ती हुई नज़र आ सकती हैं, ठीक है। ये हम लोग देख सकते हैं क्योंकि वहाँ पर आप देख पाओगे एक तरीके से बहुत सारे एरियाज़ है जहाँ पर जो इस्लामिक स्टेट है, इस्लामिक स्टेट हो गया, अलकायदा ग्रुप हो गया, ये सारे टेरर ग्रुप्स अपने आप में बहुत खतरनाक आतंकवादी यहाँ पर ग्रुप्स देखने को मिलेंगे। इन सब का गोल क्या है? इन सब का गोल है जो ये पूरा वाला एशिया वाला रीजन है वहाँ पर ये इस्लामिक स्टेट का कंट्रोल हो पाए। इनफैक्ट मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है, एक मैप को दिखाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, वहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से और क्लियर होंगी, ठीक है। यहाँ पर एक मैप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये जो I S I S है, ठीक है, इस्लामिक स्टेट है, इस्लामिक स्टेट के बहुत सारी ब्रांचेस देखने को मिलते हैं, एंडलस, मगरिब, लैंड ऑफ हबशा, बहुत सारी ब्रांचेस देखने को मिलती हैं। उसी में ही यहाँ पर एक ब्रांच है I S की, वो है खुरासन, ठीक है। खुरासन, यहाँ पर खुरासन का मेन यहाँ पर फोकस ये है कि पूरे यहाँ पर एशिया के अंदर ये पूरा एरिया, चाइना, इंडिया और ये बहुत सारे एरियाज़ हैं, इन सब के अंदर ये खुरासन को फैला सकें, ये जो इस्लामिक पूरा का पूरा इनकी एक्टिविटीज़ है, टेरर एक्टिविटीज़ है, इनको ये पूरी तरह से फैला सकें। तो ये कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं काफ़ी बड़े टेंशन्स आज के टाइम पर क्रिएट होते हुए नजर आ रहे हैं, ये आप लोग देख पाओगे। उसके बाद चाइना एक बहुत बड़ा फैक्टर है, चाइना लगातार हमारे साथ कंसर्न रहते हैं, खासकर अक्साई चीन वाला एरिया आपको मालूम होगा, वो चाइना ने कब्जा रखा है इधर की साइड से। अब वहाँ पर भी हमारे टेंशन्स लगातार इंक्रीज़ होते रहते हैं। अभी हमने देखा एक साल लगातार डिस्प्यूट चला है, स्टैंड ऑफ चला है, वो सब आपको मालूम है। तो ये चाइना की तरफ से भी काफ़ी सारे डिस्प्यूट रहते हैं रहते हैं। चाइना अपना प्रोजेक्ट निकाल रहा है आज के टाइम पर, आपको मालूम होगा पाकिस्तान ने एक जो पीओके वाला एरिया है वो चाइना को दिया, उसमें से यहाँ पर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को निकाला गया। तो अपने आप में काफ़ी सारी कंसर्न वाली बातें हैं। तो यहाँ पर चाइना और पाकिस्तान का अपने आप में भी एक बहुत बड़ा इंटरलिंक है, दोनों कंट्रीज़ काफ़ी हद तक सपोर्ट करती हैं एक दूसरे को, तो उसकी वजह से कश्मीर वाले रीजन के लिए ये और बड़ा खतरा बन जाती है।
अब देन उसके बाद इसका सोल्यूशन क्या बताया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ऑथर साहब ने सोल्यूशन बताया है कि आज के टाइम पर जो भी हमारे पास इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज जैसे कि intelligence bureau, research and analysis wing जिसको हम लोग रॉ बोलते हैं, ठीक है, ये सबको सही से काम करना होगा। सही से काम करने का मतलब ये है जो चीज़ें हैं उनको एनालाइज करना होगा। आज के टाइम पर जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है, ये लोग यहाँ पर मिसकैलकुलेट कर देते हैं चीज़ों को। और इतिहास गवाह है कि बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी है कि पहले मिसकैलकुलेशन हुआ है और उस मिसकैलकुलेशन की वजह से उस यहाँ पर सही से चीज़ों को कैलकुलेट नहीं कर पाना, सही से चीज़ों का प्रोडक्शन नहीं कर पाना, उसकी वजह से बहुत बड़े बड़े अटैक हम लोगों ने देखे हैं। तो यहाँ पर आज के टाइम पर जो हमारे कंट्री की इंटेलिजेंस एजेंसी है वो कौन कौन सी मैंने आपको बताया, इनको हमारा जो पास्ट हिस्ट्री है उसको एनालाइज करना होगा। एनालाइज करने के बाद हमें फ्यूचर प्रेडिक्शंस करने होंगे। हम लोग इतने कैपेबल हो पाएँ जो हमारी इंटेलिजेंस ये जो एजेंसीज हैं इनको इतना ज़्यादा एबल हो जाना है यहाँ पर इन इवेंट्स को ये कंट्रोल कर पाएँ और ये मिसकैलकुलेशन कभी भी ना हो। जो जो भी कैलकुलेशन हो, जो भी प्रोडिक्शन हो वो काफ़ी अच्छा हो। आने वाले टाइम पर हम लोग फ्यूचर प्रोडिक्शन कर पाएँ कि आने वाले टाइम पर अगला स्टेप क्या है दुश्मन का। ये हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के अंदर ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए, ये यहाँ पर बताया गया, ठीक है। उनकी इमेजिनेशन इस प्रकार से डेवलप हो जानी चाहिए ताकि जो ये फ्यूचर इवेंट्स होने वाले हैं उन सबको टैकल किया जा सके, उन सारे अटैक्स को टैकल किया जा सके, उन सारे इंसर्जेंट एक्टिविटीज़ को टैकल किया जा सके। तो ये यहाँ पर हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज का काम होने वाला है, ये चीज़ें यहाँ पर ऑथर ने बताई हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे बोला है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, हम लोग चीज़ों को मिस कर देते हैं, डायमेंशंस को मिस कर देते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग को थिंक करना है, सोचना है बहुत अच्छे से, खासकर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को लेकर बातचीत की है। इंटेलिजेंस एजेंसीज को सपोर्ट भी प्रोवाइड करवाना है, प्लस इनके पास पोटेंशियल है इतना कि यहाँ पर चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें और यहाँ पर अपने अंदर कैपेबिलिटी इतनी बढ़ानी है कि आने वाले टाइम पर हम लोग करंट इवेंट्स को अंडरस्टैंड करते हुए पता यह लगा सके कि आने वाले टाइम पर फ्यूचर थ्रेट क्या क्या हो सकते हैं, हम लोगों को हमारे इस वाले एरिया में क्या क्या खतरा हो सकता है, उसको लेकर हम लोग पहले से स्टेप ले सकते हैं, चाहे वो चाइना से खतरा हो, चाहे वो पाकिस्तान से खतरा हो, चाहे वो अफगानिस्तान से खतरा हो, ठीक है। तो इंडिया अपनी सेल्फ डिफीटिंग पावर को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकता है। और यहाँ पर इंटेलिजेंस एजेंसीज के बारे में चर्चा की गई वापस से कि इनके पास कैपेबिलिटीज़ हैं और यहाँ पर इनको इंश्योर करना चाहिए ही चाहिए कि इनके पास यहाँ पर एक कैपेबिलिटीज़ हैं और ये आगे काम कर सकते हैं और इनके पास एबिलिटी है कि यहाँ पर ये आगे एक एक्यूरेट पिक्चर ड्रॉ कर सकें कि यहाँ पर क्या क्या कंसर्न आने वाले टाइम पर देखने को मिल सकते हैं और उसको हम लोग टैकल कर पाएँ। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। तो कश्मीर के इशू के बारे में चर्चा हो रही है यहाँ पर आर्टिकल में एग्जाम के लिए तो कुछ खास चीज़ें हैं नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक सोल्यूशन आपको मिल चुका है कि किस प्रकार से जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, एक्टिविटीज़ आपको मालूम है क्या क्या चल रहा है, उन सोल्यूशंस को हम लोग उन, उन एक्टिविटीज़ को कैसे टैकल कर सकते हैं, ये आपको सोल्यूशन मिल चुका है। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा यहाँ पर जापान के अंदर। जापान के अंदर क्या है, अभी यहाँ पर क्या हुआ, इलेक्शंस वगैरह हुए हैं, तो नए प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं फुमियो किशिदा, ये आप लोगों को मालूम होगा। तो यहाँ पर उन्हीं के बारे में यहाँ पर ये चर्चा हो रही है। इससे इनसे पहले यहाँ पर एक और प्राइम मिनिस्टर था योशिहिदे सुगा, योशिहिदे सुगा ने रिज़ाइन किया। योशिहिदे सुगा से पहले शिंजो एबे हुआ करते थे, शिंजो एबे साहब ने भी रिज़ाइन कर दिया। लेकिन यहाँ पर जो ये फुमियो किशिदा हैं ये कहीं ना कहीं शिंजो एबे साहब के बहुत ज़्यादा खास आदमी देखने को मिलते हैं। और साथ ही साथ बोला जाता है इंडिया के रिलेशन जापान के साथ और ज़्यादा बढ़ेंगे क्योंकि फुमियो किशिदा शिंजो एबो साहब वाले यहाँ पर थिंकिंग एबिलिटी रखते हैं और कहीं ना कहीं इंडिया के लिए अच्छे साबित होने वाले हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इस वाले आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। बात की गई है क्रिप्टो कोनंड्रम के बारे में। अब ये क्या है, मतलब एक क्रिप्टो करेंसी को लेकर पूरी की पूरी पहेली है, वो क्या है वो हम थोड़ा सा समझेंगे। सबसे पहले यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी के बारे में डिस्क्राइब किया गया है, क्रिप्टो करेंसी क्या है पहले हम लोग उसको समझेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर ये फोकस रखेंगे ऑथर क्या बोल रहे हैं। ऑथर का कहना यह है आज के टाइम पर सरकार क्रिप्टो करेंसी का ज़्यादा यूज़ करने से रोक रही है और इनफैक्ट ये भारत में हुआ ही है। आपको मालूम होगा recently Reserve Bank of India ने यहाँ पर ऑर्डर दिया था कि हम लोग जो क्रिप्टो करेंसी है उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिटकॉइंस का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करने वाले हैं, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी। तो ये क्यों लगाई गई थी उसके पीछे का रीज़न बताया है, लेकिन उससे पहले समझने से पहले आपको समझना होगा कि क्रिप्टो करेंसी या फिर बिटकॉइंस वगैरह होते क्या हैं, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसी यहाँ पर आप कह सकते हो डिजिटल मनी होती है। यहाँ पर ये कैसे बनाई जाती है तो इसकी माइनिंग होती है, ठीक है। बड़े बड़े कंप्यूटर्स लगाकर, बड़े बड़े सेटअप्स लगाने के बाद बहुत दिनों तक लगातार उसकी माइनिंग की जाती है, जो प्रोग्रामिंग होती है उनको सॉल्व किया जाता है, ठीक है, डिकोडिंग की जाती है, देन उसके बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ क्रिप्टो करेंसी निकल कर आती है, ठीक है। क्रिप्टो करेंसी की जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो अपने आप में एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। आज के टाइम पर आपको मालूम होगा एक ऐसी कंट्री है जिसने यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को as a legal tender accept किया है, अपनी खुद की करेंसी, खुद की कंट्री का करेंसी को एक्सेप्ट किया है। वो कौन सी कंट्री है नीचे कमेंट सेक्शन में नाम बताना है आप लोगों को। तो क्रिप्टो करेंसी एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है जिसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के थ्रू यहाँ पर आप कह सकते हो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो एक तरीके से इसको स्टोर किया जा रहा है। और उसके बाद यहाँ पर मैं जैसे मैंने बताया इसकी माइनिंग होती है लगातार। यहाँ पर जो है जो भी एक तरीके से प्रोग्रामिंग वगैरह चलती है उस उस प्रोग्रामिंग के थ्रू यहाँ पर माइनिंग करने के बाद यहाँ पर इसको निकाला जाता है। लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी जनरेशन लग जाता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी का यूज़ होता है माइनिंग करते हुए, क्योंकि आपको बहुत सारे कंप्यूटर्स का सेटअप चाहिए होता है, लगातार प्रोग्रामिंग चलती है घंटों घंटों। उसके बाद यहाँ पर आपको ये क्रिप्टो करेंसी मिलती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर खास बात यह है कोई फिजिकल फॉर्म नहीं है, आपके पास हाथ में कोई पैसा नहीं आ रहा, कोई सिक्का नहीं आ रहा, ये करेंसी कोई कॉइन आपके हाथ में सिक्का नहीं आ रहा है, आपका सिर्फ एक ऑनलाइन डिजिटल करेंसी है, इसी का आपका ट्रेड हो रहा है, ठीक है। इसी की वैल्यू घट रही है बढ़ रही है, ठीक है, अब वो घट रही है बढ़ रही है वो चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आप कह सकते हो कि एक चीज़ ये भी है कि यहाँ पर ये क्रिप्टो करेंसी कौन इसको चला रहा है कुछ नहीं पता है, मतलब कि इसके ऊपर कोई भी नहीं है। जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आज के टाइम पर भारत की करेंसी को चला रहा है, हर कोई ना कोई यहाँ पर बैंक किसी ना किसी की करेंसी को चला रहा है, किसी ना किसी अथॉरिटी का रेगुलेशन रहता है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी के ऊपर किसी का रेगुलेशन नहीं है, कोई भी यहाँ पर इसको रूल नहीं करता है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये यहाँ पर बताया गया है। तो क्रिप्टो करेंसी क्या है आई होप आप लोग समझ गए होंगे, कौन यहाँ पर चला रहा है ये हमें कुछ नहीं पता है, और इनफैक्ट क्या हो जाए, कब हो जाए, कब गायब हो जाए हमें नहीं पता, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, क्रिप्टो करेंसी को इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए सरकार बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर क्या कर रही है, इन चीज़ों को एक तरीके से रोक लगा रही है। और इनफैक्ट आपको मालूम होगा चाइना ने तो पूरी तरह से क्रिप्टो करेंसी को बैन कर दिया, इन्होंने तो बोला तो हम लोग अपनी खुद की प्राइवेट करेंसी को लाने वाले हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? देखो यहाँ पर ऐसा बोला जाता है कि जैसे जैसे क्रिप्टो करेंसीज के प्राइसेस बढ़ेंगे, यहाँ पर इसकी एक तरीके से दाम बढ़ते हुए नजर आएंगे। आज के टाइम पर क्रिप्टो करेंसी की अगर वैल्यू देखें तो यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल बिटकॉइन है। देखो अलग अलग यहाँ पर क्रिप्टो करेंसीज होती हैं, बिटकॉइन, इथेरियम और भी बहुत सारे होते हैं। तो बिटकॉइन के अगर वैल्यू देखें तो एक बिटकॉइन लगभग इंडियन रुपीज़ के लगभग 45 लाख से भी ज़्यादा रुपीज़ का यहाँ पर आपको एक बिटकॉइन देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपने आपने समझ सकते हो बिटकॉइन की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। अब जैसे क्या होता है, इस बिटकॉइन के प्राइसेस लगातार इंक्रीज होते हैं। बिटकॉइन के अंदर आप इन्वेस्टमेंट वगैरह भी कर सकते हो। तो आप कहोगे एक कॉइन खरीदने के लिए 45 लाख कौन इन्वेस्ट करेगा, तो 45 लाख नहीं इन्वेस्ट करना है। यहाँ पर छोटे छोटे पार्ट्स में भी बिटकॉइन का बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट देखने को मिलती है, ठीक है, छोटे छोटे पार्ट्स में भी इन्वेस्टमेंट हो जाती है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग बिलीव करते हैं कि लगातार जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं क्रिप्टो करेंसीज के, इससे यहाँ पर फ्यूचर के अंदर जो करेंसी की वैल्यू है उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ सकता है। मान लो यहाँ पर इंडियन करेंसी है, ठीक है, अब यहाँ पर मान लो यहाँ पर जो हम लोग रुपीज़ यूज़ कर रहे हैं, अब यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को अगर अप्रूवल बहुत अच्छी तरीके से मिल जाए, लोग क्रिप्टो करेंसी को दबा के यूज़ करने लगे, तो इससे क्या होगा, जो हमारी करेंसी है उसकी वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाने वाली है। तो ये यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ेगा। ऐसा यहाँ पर इसी वजह से सरकार यहाँ पर ये काम कर रही है, जिसपे जिसकी वजह से क्रिप्टो करेंसी को ज़्यादा फोकस, ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी नहीं गई है। तो यहाँ पर पॉसिबल ये है जो इन्वेस्टर्स हैं वो लगातार आप देख पाओगे यहाँ पर इन्वेस्टिंग करते रहते हैं। यहाँ पर जो प्राइस है बिटकॉइन का वो हम लोग देख सकते हैं कि आने वाले टाइम पर और ज़्यादा हो सकता है या कम हो सकता है। देखो ये तो चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता रहता है। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि यहाँ पर बहुत सारे लोग यहाँ पर जो है क्रिप्टो करेंसी को एज अ मनी एक्सेप्ट करेंगे आने वाले टाइम पर। लेकिन फिर भी जब जितनी भी चीज़ आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है, इसका एक्सेप्टेंस होगा, एक्सेप्टेंस नहीं होगा, तो ये काफ़ी तक चीज़ें इम्पैक्ट करेंगी कंट्री के करेंसी के ऊपर। तो यहाँ पर अगर ज़्यादा यूज़ होता हुआ नजर आएगा, ज़्यादा इसका एक्सेप्टेंस देखने को मिलेगा, अगर ज़्यादातर हम लोग क्रिप्टो करेंसीज को as exchange for goods and service use करेंगे, आपने कुछ सामान खरीदा उसके बदले में क्रिप्टो करेंसी का यूज़ किया, कोई सर्विस ली है उसके बदले में क्रिप्टो करेंसी का यूज़ किया है, तो यहाँ पर जब भी आप क्रिप्टो करेंसी का यूज़ करोगे तो चांस बहुत ज़्यादा है कि जो सरकार उसके ऊपर क्रैकडाउन लगाए, मतलब कि उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए, उसके ऊपर काफ़ी सारे यहाँ पर दबाव डाले। ऐसा क्यों? क्योंकि इससे क्या होगा, जो मनी है, जो कंट्री यहाँ पर मनी चला रही है, जो करेंसी है, उसकी वैल्यू कहीं ना कहीं कम होती हुई नज़र आएगी, ठीक है। जो मोनोपोली है, जो जिसको यहाँ पे बोला गया एक तरीके से मनी को लेकर जो इशू देखने को मिलता है, यहाँ पर जो सरकार है, सरकार क्या करती है, यहाँ पर बहुत सारे इशू सरकार ने बताए हैं मनी के। यहाँ पर आ, बोला यह जा रहा है कि आज के टाइम पर मनी को लेकर एक मोनोपोली देखने को मिलती है। वो कौन सा मामला है? वो हमारी central bank, reserve bank of India यहाँ पर सारी चीज़ें देख रही है, मनी के रिगार्डिंग जितनी भी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर जो सरकार है वो यहाँ पर मेन काम क्या करती है, मनी को कंट्रोल कर रही है। अब मनी को कंट्रोल करते करते सरकार के हाथ में है कि यहाँ पर किस प्रकार से हम लोग जो है एक तरीके से टैक्स वगैरह को इंक्रीज़ कर सकते हैं या क्रिप्टो करेंसी की सप्लाई को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, टैक्स को कैसे इंक्रीज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो जो सरकार है वो इनडायरेक्टली यहाँ पर एक तरीके से बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो सिटीजन्स हैं उनको इनडायरेक्टली टैक्स किया जा सकता है अगर आप ज़्यादा करेंसी की सप्लाई कर दो, ठीक है, इसका मतलब होता है करेंसी को डिवैल्यू कर दो, तो, तो मतलब इस प्रकार से हर चीज़ कंट्रोल की जा सकती है करेंसीज को लेकर। जब यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल होगा जिसके ऊपर कोई रेगुलेशन है ही नहीं सरकार का, मतलब कोई भी यहाँ पर उसका कंट्रोल है ही नहीं, तो वो चीज़ें फिर आगे जब ग्रो हो जाएंगी तो इससे कहीं ना कहीं जो हमारी सरकार का कंट्रोल है, जो करेंसी है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होता, जो हमारी करेंसी है उसका जो इम्पैक्ट है वो कहीं कहीं ना कहीं खत्म होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। जो एक क्रिप्टो करेंसी है बिटकॉइन की तरह, जैसे यहाँ पर बताया है बिटकॉइन क्या होता है मैंने आपको बताया, ये सब क्रिप्टो करेंसी होती हैं, अलग अलग प्रकार की क्रिप्टो करेंसीज होती हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा फियाट करेंसी के लिए, जो प्रिंटेड करेंसी होती है, जो प्रिंटेड नोट्स होते हैं, उसके लिए बहुत बड़े चैलेंज बन सकती है आने वाले टाइम पर ये क्रिप्टो करेंसी। इस वजह से आज के टाइम पर क्या है, सरकार यहाँ पर इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है। सरकार यहाँ पर कोशिश ये कर रही है कि क्रिप्टो करेंसी को हम ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कर सकें, इसको इग्नोर कर सकें, ठीक है। यहाँ पर क्या है, सरकार इसको लंबे समय तक टॉलरेट नहीं कर पाएगी अगर क्रिप्टो करेंसी का ज़्यादा इस्तेमाल होने लगेगा तो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, मैंने जैसा बताया वापस से यार, मतलब एक ही लाइन को वापस से दोहराया गया है, इससे क्या होगा, जो रुपीज़ की या फिर करेंसी है उसकी वैल्यू काफ़ी हद तक डिवैल्यू होती हुई नजर आएगी। अब यहाँ पे बात करें, चाइना ने इसी चीज़ को देखते हुए हाल ही में अपने यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को प्रॉपरली बैन कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर बोला है कि अपनी खुद की प्राइवेट जो ऑल्टरनेटिव है वो लेकर आएंगे, तो उसी का इस्तेमाल करेंगे, फिलहाल जो क्रिप्टो करेंसी उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है, लेकिन बोला यह गया कि चाइना बिलीव करता है इसमें कि फ्री मार्केट ऑपरेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, चाइना अपनी खुद की डिजिटल करेंसी लाएगा तो कंट्री के अंदर बेनिफिट काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। मतलब डिजिटल करेंसी के अपने आप में खुद खूब बेनिफिट है और वो जो बेनिफिट है वो सब यहाँ पर हमारे एक इकोनॉमिस्ट हैं फ्रेडरिक हैक, इन्होंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई हैं, ठीक है, अपनी एक किताब के अंदर। उसके बाद बोला गया है इसी प्रकार से जहाँ पर जो क्रिप्टो करेंसी अगर को हम लोग उसको वैल्यू दे देते हैं तो, तो इससे कंपटीशन काफ़ी बढ़ जाएगा और उसके बाद यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी की डिमांड डेफिनेटली यहाँ पर इंक्रीज होती हुई नजर आएगी, उसको यूज़ करना ज़्यादा लोग पसंद करेंगे और उसकी वजह से क्या होगा, जो गवर्नमेंट है यहाँ पर गवर्नमेंट काफ़ी तक अफेक्ट होती हुई नजर आएगी, सरकार की जो करेंसी है वो ज़्यादा काफ़ी हद तक अफेक्ट होती हुई नजर आएगी। तो इसी वजह से गवर्नमेंट को यहाँ पर डर है और इसी वजह से गवर्नमेंट यहाँ पर इसको अवॉइड करना चाहती है किसी भी हाल में। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर बात की गई है जनगणना के बारे में। यह आर्टिकल आज मैं डिस्कस करने वाला नहीं था, लेकिन फिर भी यहाँ पर बता देता हूँ, अब तो एक घंटे का वीडियो ऑलरेडी हो ही चुका है। जनगणना जिसको बोलते हैं हम लोग सेंसस, तो सेंसस में बहुत सारा इशू चल रहा है कि यहाँ पर कास्ट सेंसस होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने सेंसस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को दे दी, आप लोग इसको एक बार रीड कर सकते हो, ठीक है, कि सेंसस कौन कंडक्ट करवाता है, पहला सेंसस कब हुआ था, ठीक है, कैसे होता है, यहाँ पे लोगों के घरों में जाकर इन्फॉर्मेशन ली जाती है कि लोग यहाँ पर कौन सी कास्ट से या फिर कौन सी चीज़ जाति से बिलोंग करते हैं, वो सब इन्फॉर्मेशन हम लोग रखते हैं ताकि सरकार उन लोगों के रिगार्डिंग पॉलिसीज़ बना सके और भी चीज़ों लेकर आ सके, ठीक है। तो ये मेन फोकस रखा जाता है, जनगणना की जाती है। लेकिन बोला गया है कि आप कास्ट सेंसस को नहीं करते हो, ठीक है, जाति आधार पर सेंसस को नहीं करते हो, क्योंकि जाति आधार पर पहले भी सेंसस हुए हैं जो कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि सक्सेस नहीं रहा है। 2011 में भी ये सेंसस हुआ था, कास्ट बेस्ड सेंसस, लेकिन सरकार बोलती है वो बिल्कुल सही नहीं था, उसी वजह से हमने उसका डेटा भी रिलीज़ नहीं किया है। इस वजह से हम लोग साल 2021 के अंदर भी कास्ट सेंसस नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऑथर का कहना है कि कास्ट मैटर करती है। कास्ट मैटर क्यों करती है? क्योंकि यहाँ पर आप कास्ट सेंसस को जब कलेक्ट करोगे तो वो मैटर ये करता है कि आपको इक्वालिटी के बारे में पता चलेगा, इनइक्वालिटी के बारे में पता चलेगा कि कंट्री के अंदर किस किस कास्ट है, किसके अंदर कितने ज़्यादा इनइक्वालिटी देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को पता चलेगी। उसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो कास्ट डेटा है वो लगातार यहाँ पर आप कह सकते हो कि आ, मतलब लेकर आने चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए, पब्लिकली अवेलेबल करवाना चाहिए, जिससे हम लोग और भी ज़्यादा यूज़ कर सके कास्ट डेटा का।
तो कास्ट डेटा हमारे यहाँ पर जो संविधान है उसका एक पार्ट होना ही चाहिए, ऐसा बताया गया है, ठीक है। जो हमारे संविधान की जो रिक्वायर्ड एक्सरसाइज है उसका एक पार्ट होना चाहिए ये कास्ट सेंसस। और कास्ट सेंसस के अपने आप में काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, इससे हम लोग काफ़ी सारी इनइक्वालिटीज़ जो कंट्रीज़ के अंदर दिक्कत है कास्ट को लेकर, जाति को लेकर, वो सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको रिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आज के टाइम पर हमारे पास कोई भी डिटेल कास्ट सेंसस एनालिसिस है ही नहीं, ठीक है। तो इसकी वजह से आज के टाइम पर हम लोग जो है ज़्यादातर मतलब प्रॉब्लम्स को जो सोसाइटी है हमारी, जो एक तरीके से समाज है, वहाँ की जो ज़्यादा प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करने में फेल हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास कास्ट सेंसस प्रॉपरली है ही नहीं। अगर हमारे पास कास्ट सेंसस प्रॉपरली होता है तो उससे कहीं ना कहीं हम लोग सोसाइटल प्रॉब्लम्स को भी कहीं ना कहीं टैकल कर पाएंगे, ये हमारा फोकस रखा गया है। उसके बाद आज के टाइम पर कंसर्न क्या है, देखो यहाँ पर क्या होता है, जो ये कास्ट कास्ट सेंसस है, ठीक है, यहाँ पर इसको अपडेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे हम लोग को पॉसिबिलिटी है कि हम लोग कंट्री के अंदर एक हमारे पास एग्जैक्टली पिक्चर आ पाएगी कि कितनी इनइक्वालिटी है और कितने लोग यहाँ पर, कितने लोगों को बेनिफिट्स मिल रहे हैं, कौन सी कास्ट को बेनिफिट मिल रहा है, कौन सी कास्ट वाले आगे हैं पीछे हैं, या सब कुछ हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो अपडेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि यहाँ पर दिक्कतें भी बहुत हैं। कंसर्न क्या है, यहाँ पर कास्ट डेटा का मिसयूज़ हो सकता है। देखो मिसयूज़ तो अभी भी हो जाता है, तो मिसयूज़ हो सकता है ऐसा बोला गया है, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर कास्ट ऐसा मिसयूज़ होता हो सकता है, लेकिन आज के टाइम पर भी मिसयूज़ हो रहा है, लेकिन आपको उन चीज़ों को हटाकर आपको कास्ट डेटा को लेकर आना चाहिए, ठीक है। तो इससे हम लोग काफ़ी हद तक एक तरीके से जब ये पब्लिकली अवेलेबल रहेगा तो इससे और भी जो वेरियस चीज़ें हैं वो लेकर आई जा सकती हैं और भी लोग जो है इस डेटा का इस्तेमाल कर सकते हैं बेहतरीन तरीके से। उसके बाद यहाँ पर बोला गया जो भी डेमोग्राफर्स हैं हमारी गवर्नमेंट एजेंसीज़ के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, उनके अंदर उनके पास एक तरीके से बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है ये काम करने का। और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि आज के टाइम पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ये कास्ट सेंसस करने के बाद जो भी जितने भी चैलेंजेस निकल कर आएंगे उन चैलेंजेस को टैकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़, ये सारे फ़ायदे होते हुए नजर आएंगे हमें कास्ट सेंसस के। देन उसके बाद यहाँ पर एट द लास्ट बात की गई है, हमें यहाँ पे पता चलेगा कि कितना ज़्यादा एक तरीके से प्लानिंग की जा रही है कास्ट को लेकर, कैसे कैसे यहाँ पर काम किया जा रहा है, कैसे कैसे प्रोटेक्शन दी जा रही है, ठीक है, ये हम लोग को पता चलेगा। या फिर कौन से जो बहुत सारे जो माइनॉरिटीज़ हैं वो एक तरीके से इनविजिबल हो रहे हैं या विजिबल हो रहे हैं डेटा के अंदर, ये पता चलेगा। जैसे कि दलित मुस्लिम्स हो गए, दलित क्रिश्चियंस हो गए, inter caste, inter religious, L G B T Q community हो गया, इन सब का क्या हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें भी हमारे पास डेटा पता चलेगा, क्योंकि इनके रिगार्डिंग हमारे पास कोई भी स्पेसिफिक डेटा आज के टाइम पर है नहीं। इस वजह से कास्ट सेंसस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बताया गया था। मतलब आर्टिकल को आप छोड़ भी सकते हो यहाँ पर, लेकिन फिलहाल मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। इसमें दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट थी जो कि कुछ खास थी, जैसे कि कास्ट सेंसस होता क्या है, पहली बात तो सेंसस क्या होता है मैंने आपको वो सिखाया, उसके बारे में आप लोग पढ़ सकते हो। उसके बाद कास्ट सेंसस का इंपॉर्टेंस क्या है मैंने आप लोगों को बताया कि इनइक्वालिटी के बारे में पता चलेगा, कास्ट के डिफरेंस के बारे में पता चलेगा, फिर इनके रिगार्डिंग जो भी इश्यूज़ हैं हमारे कंट्री में जाति को लेकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है सोसाइटी में, उन सारी प्रॉब्लम्स को हम लोग खत्म कर सकते हैं। ओके, आई होप गाइज आप लोग को यहाँ पर ये क्लियर हो चुका है। उसके बाद नीचे एक एडिटोरियल है, वो बेकार है, उसको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस हो चुका है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।